तो अभी तक अपना चल रहा था Agroforestry system. Agroforestry system ने में हमने पहला जो चैप्टर था आपके नोट्स का, जिसमें है कि Agroforestry सिस्टम के क्या बेनिफिट्स हैं, उनके क्या नेगेटिव्स हैं, उनको डिस्कस कर चुके थे। उनके साथ कंस्टेंट जो है उसे भी देख लिया था। इसके साथ साथ अपन उसका जो सेकंड चैप्टर था जिसमें Agroforestry का क्लासिफिकेशन था, तो यहाँ पर हम उसके क्लासिफिकेशन को ही डिस्कस कर रहे थे। वहाँ पर हमने देखा था कि जो पी के आर नायर जी, उनका जो क्लासिफिकेशन है उसको हम डिस्कस कर रहे थे, या ये बोला जाए कि जो दुनिया भर में जो बहुत सारे टाइप की क्लासिफिकेशन है Agroforestry सिस्टम के, उन्हीं को इन्होंने चार व्यू से उन्हें क्लासीफाई किया। ये व्यू इसी टाइप के है जैसे आप इंसान है उन्हें क्लासीफाई करो, एक पहला बेस हो जाए जैसे कि रंग के आधार पर एक काला है या गोरा है, दूसरा बेस हो जाए कि वो हाइट के आधार पर कि लंबे हैं या छोटे हैं, तीसरा मोटाई के आधार पर कि पतले हैं या मोटे हैं। तो यहाँ पर उसी टाइप से ये चार बेसिस है, स्ट्रक्चर के बेसिस पे, फंक्शन है, सोशियो इकोनॉमिकल और इकोलॉजिकल। अब यहाँ पर जो स्ट्रक्चर वाला है इसमें हम थोड़ा आगे बढ़ चुके थे। स्ट्रक्चर में हम उनके एक तो कंपोनेंट देख चुके थे कि नेचर ऑफ कंपोनेंट मीन्स जो Agroforestry सिस्टम है उसमें कौन-कौन से कंपोनेंट इन्वॉल्व हैं। मीन्स एक तो अपना एग्रीकल्चर वाला कंपोनेंट है, दूसरा अपने ट्री कंपोनेंट और तीसरा अपनी वाइल्ड लाइफ कंपोनेंट। तो उनके कंपोनेंट में कौन डोमिनेंट है, कौन कौन सा है, उसके हिसाब से यहाँ नेचर ऑफ कंपोनेंट के अकॉर्डिंग था। और दूसरा इनका अरेंजमेंट। तो यहाँ पर हम नेचर ऑफ कंपोनेंट में एक सिस्टम हमने इस टाइप से बनाए थे, तीन सर्कल बनाए थे और इन्हें इस टाइप से हमने क्लासीफाई किया था। अब यहाँ पर ज़्यादा देखना नहीं है हमें, तो यहाँ पर और इसके आगे हम क्या बढ़ चुके थे कि यहाँ पर हम देख चुके थे शिफ्टिंग कल्टीवेशन, जो एग्री सिल्वी था इसके अंडर शिफ्टिंग कल्टीवेशन को देख चुके थे। और शिफ्टिंग में ही मैंने आपको बता दिया था इम्प्रूव्ड फैलो, मतलब शिफ्टिंग कल्टीवेशन को ही फैलो सिस्टम बोलते हैं क्योंकि उसमें ज़मीन को कुछ टाइम पीरियड के लिए छोड़ देते हैं, फैलो मीन्स छोड़ देना। दूसरा इसी में हम देख चुके थे तुंगिया सिस्टम और तीसरा देख चुके थे एली क्रॉपिंग। अगर यहाँ पर कुछ छूट रहा है, अगर इस लिस्ट में कुछ है जिसे मैंने नहीं समझाया आपको, तो इंटेंशनली ही छोड़ा गया है कुछ, उसके पीछे रीजन यही होगा कि या तो वो इम्पोर्टेंट नहीं है या वो कंफ्यूजिंग है जिसका आपको कॉस्ट बेनिफिट नहीं है। तो जितना आपको बताया जा रहा है आप बेटर है आप उस पर पहले कवर करें और जो चीज़ें छोड़ी जा रही हैं उनको बाद के लिए छोड़ें। तो यहाँ पर एक बार इस स्लाइड को देख लेते हैं। ये यहाँ पर कंपोनेंट बता के आपको शिफ्टिंग कल्टीवेशन बता दिया था। शिफ्टिंग कल्टीवेशन के साथ आपको ये बता दिया था कि इसके कौन सी कंट्री में कौन से नेम होते हैं और इंडिया में किस रीजन में क्या होता है। जैसे कुमरी, पोडू है, ये काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। और एक राजस्थान वाला अपना था बत्रा, बत्रा सिनेमा, तो ये बत्रा वाला भी काफ़ी है। जो यूपीएससी की तैयारी कर रहा है और मुखर्जी नगर में रहते हैं तो उन्हें मालूम होगा कि बत्रा सिनेमा क्या है।
आगे चलते हैं यहाँ पर। इसके बाद इसके जो पॉजिटिव और नेगेटिव इफेक्ट थे शिफ्टिंग के, वो हम देख चुके थे यहाँ पर। यहाँ रहा अपना इम्प्रूव्ड फेलो सिस्टम, ये पूछा जा चुका है। यहाँ कहीं भी अगर आपको तीन स्टार लगे हैं उसका मतलब है वो क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, दर पूछा जा चुका है, और खासकर MCQ बेस्ड एग्जाम में। तो जो MCQ बेस्ड में आते हैं तो उन्हीं को यहाँ स्टार लगा के कर देता हूँ कई बार। अब हमेशा पॉसिबल नहीं हो पाता, लेकिन जहाँ भी पॉसिबल हुआ वहाँ लगा दिया। तो ये रहा अपना इम्प्रूव्ड फेलो। अब इसके साथ अपना आ गया था क्वेश्चन कर लिए थे, फिर आया था अपना तुंग्या। तुंग्या की मैंने स्टोरी बताई थी, शायद मैं पिछली बार एक बात नहीं बताना भूल गया था कि जैसे सपोज आपको, आप आईएफएस बन जाते हैं और आपका जो होम टाउन है या होम स्टेट है वो है एमपी, और आपकी जो पोस्टिंग होती है, जो आपको कैडर मिलता है वो मिलता है राजस्थान। तो राजस्थान कैडर में आपके अंडर क्या होगा, आप हो आईएफएस मीन्स डीएफओ लेवल पे वर्क कर रहे हो, आपके नीचे जो होगा वो एसडीएम एसडीओ होगा या एसडीओ या इसी को ACF बोल देते हैं, कई जगह ACF बोलते हैं, कुछ स्टेट में जैसे उत्तराखंड में वहाँ एसडीओ बोल देते हैं उसे, एसडीएम के इक्वल होता है। उसके नीचे रेंजर है और उसके नीचे फॉरेस्ट गार्ड, या रेंजर के नीचे सब रेंजर और फिर फॉरेस्ट गार्ड। तो अब इस टाइप से जो एक्सपेरिमेंट करते हैं ग्राउंड लेवल पे कि लोगों के साथ कैसे एडजस्टमेंट करना है, तो वो नीचे का आदमी करेगा, ना कि डीएफओ करने जाएगा खुद। तो जो मैंने बताया था कि तुंग्या सिस्टम जो है वो उस टाइम पे जो ब्रांडिस भाई साहब थे, ये कहाँ पर थे, पेगू। पेगू उस टाइम पे बर्मा का एक एरिया है, तो ये बर्मा में थे। तो जो तुंग्या सिस्टम किया गया वो एक्चुअल में ब्रांडिस ने नहीं किया था, या ब्रांडिस का एक्सपेरिमेंट नहीं था, वो उनके जो सब कलीग थे, जो नीचे उनके वर्कर थे, उन्होंने किया और उन्हें उसमें एडजस्टमेंट के बाद उन्हें लगा कि नहीं इससे तो बढ़िया है, इसमें हमें हमें भी बेनिफिट और ये ट्राइबल के साथ जो हमारी दुश्मनी हो रही है वो भी कम हो रही है, क्योंकि उन्हें भी हम कुछ दे रहे हैं। तो उनके जो एक्सपेरिमेंट है, जब नीचे के एक्सपेरिमेंट है वही धीरे धीरे ऊपर आते हैं। तो वो जब ये ब्रांडिस के पास पहुंचे तो उन्हें वो कॉन्सेप्ट अच्छा लगा। इसके बाद फिर जब वो इंडिया की तरफ आए, मतलब जब उनकी पोस्टिंग इंडिया की साइड में हुई, तो उस टाइम पे अपना जो चिटगांव रीजन है, चिटगांव के पास हिल माउंटेन्स हैं, जैसे इंडिया का बना लो, तो यहाँ पर चिटगांव जो है, अभी आपने वो सुन रखा होगा, यहाँ पर म्यांमार का जो एक रीजन है रोहिंग्या वाला, तो रोहिंग्या जो प्रोविंस है उससे लगा हुआ है यहाँ चिटगांव। तो यहाँ पर है पहाड़ियाँ, जिनसे जैसे चकमा वगैरह जो ट्राइबल ट्राइब्स हैं अपने नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, तो वो भी यहीं से काफ़ी चकमा वगैरह यहाँ से आए हुए हैं। तो हो सकता है मैंने ट्राइब का गलत नाम ले दिया हो, लेकिन शायद वहाँ से एक ट्राइब है। तो ये लोग जो चटगांव के आसपास की जो पहाड़ी रेंज है, तो उन्होंने सबसे पहले ये वहीं पे अप्लाई किया, क्या तुंग्या सिस्टम। तो क्योंकि तुंग्या बर्मीज टर्म है, वो ज़्यादा कुछ नहीं है, तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होंगी।
ये सिमिलर स्टोरी है अपनी जेएफएम के लिए। जेएफएम का जो एक्सपेरिमेंट किया गया था नाइनटीन सेवेंटी एटीज़ के समथिंग, सेवेंटी एटीज़ के टाइम पे, कहाँ, वेस्ट बंगाल रीजन में, उनकी अराबारी कुछ हिल्स है जो भी है, वो हिल्स का नाम जब पढ़ेंगे तब ध्यान दे देंगे उसको। तो वो हिल्स में किया गया था, बाद में उसको हमने पॉपुलराइज हुआ। तो ऐसा नहीं कि जेएफएम ये फर्स्ट है, इससे पहले भी कई बार एक्सपेरिमेंट हो चुके हैं, कई जगह प्रैक्टिकल हो चुके हैं, लेकिन अगर करंट टाइम की बोला जाए तो ये एक बेस्ट एक्सपेरिमेंटल उदाहरण था। बाद में इसको मीन्स किया लोकल लेवल पे गया, फिर बाद में उसे नेशनल लेवल पे, पॉलिसी लेवल पे आ जाता है। तो बस ये सिमिलर स्टोरी बताना था। अब तुंगिया के बारे में हम पढ़ चुके थे कि ये डिपार्टमेंटल तुंगिया है, लीज तुंगिया है और विलेज तुंगिया। आप में से किसी ने पूछा था कि तुंगिया में ज़मीन है वो तो प्राइवेट की होगी, मतलब प्राइवेट ओनरशिप होगी, तो ऐसा नहीं होता। तुंगिया हमेशा गवर्नमेंट पे होता है। अगर प्राइवेट ओनरशिप है ज़मीन की तो वो खेती पे गवर्नमेंट को पेड़ क्यों लगाने देगा, वो पेड़ उसके खुद के रहे ना, तो फिर किस बात का तुंगिया। और फिर जब उसकी खुद की ज़मीन है तो वो पेड़ क्यों लगाएगा, वो तो पूरे को पेड़ काट करके साफ करके वहाँ पर खेती बाड़ी करेगा, क्योंकि पेड़ जो है वो क्रॉप को प्रोडक्शन और रिड्यूस करेंगे। तो जो तुंगिया सिस्टम है वो पूरा की पूरी गवर्नमेंट ओन लैंड पे होती है। फिर हम इसके जो टर्म थे उसे पढ़ चुके थे। इसके बाद अपना थर्ड आता था एले क्रॉपिंग। इसी भी देख चुके थे कि इसे हेज एंड रो इंटरक्रॉपिंग बोलते थे। इस टाइप की रो में ये पूरी पूरी हम लाइन लगा रहे थे। अब अगर हम पॉपुलर की बात की जाए, कहीं क्वेश्चन भी आज के पेपर में था और वैसे भी पॉपुलर पे क्योंकि कॉमर्शियल इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, तो आपको कम से कम तीन स्पीसीज है जिनकी स्पेसिंग बहुत ज़्यादा याद रखना है। उनमें एक है यूकेलिप्टस, यूकेलिप्टस, दूसरा है पॉपुलर और तीसरा है कैचुराइना। ये तीन ऐसी स्पीसीज हैं जिन पे थोड़ा आजकल ज़्यादा ही हाईलाइट होते हैं, तो इनकी स्पेसिंग याद रखना कि कौन से प्लांट को किस स्पेसिंग में करते हैं। अब पॉपुलर के साथ क्या है, आप सिंपल सोचो कि एले क्रॉपिंग में ये बीच की स्पेसिंग कितनी रखी जाना चाहिए, मतलब वन लाइन से one line to line to line spacing कितनी होनी चाहिए। तो यूजुअली हम खेतीबाड़ी किससे करते हैं, ट्रैक्टर से। तो हम ये चाहते हैं कि इसमें ट्रैक्टर आराम से या तो एक, एक सीधा सीधा ट्रैक्टर जो पीछे वो नहीं होता है जो बखरता है, ट्रॉले ट्रॉलर जो भी है या रोटावेटर वगैरह है, तो आराम से रोटावेटर के साथ ट्रैक्टर चला जाए या ट्रॉली के साथ चला जाए। तो यहाँ पर जो ट्रैक्टर की चौड़ाई है उसके हिसाब से अपन स्पेसिंग छोड़ करके यहाँ लगा देते हैं। अब कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जिन्हें मान के चलो पेड़ ज़्यादा नहीं चाहिए या लोकल मार्केट थोड़ा कम है, तो वो यहाँ पर ऐसी स्पेसिंग कर सकते हैं कि ट्रैक्टर एक बार यहाँ से चला जाए और दूसरी बार आ जाए। तो यूजुअली ये जो स्पेसिंग है ये होता है पाँच मीटर, पाँच मीटर मतलब रो टू रो स्पेसिंग जो है वो है पाँच मीटर। और अगर प्लांट टू प्लांट की बात की जाए तो पॉपुलर के केस में ये हम जनरली तीन मीटर रखते हैं। तीन मीटर कैसा हो गया, आप ऐसे समझ लो कि आपके जो हाथ हैं अगर आप अपने, आप दोनों प्लांट के बीच में खड़े हो जाओगे तो आपका एक हाथ इस साइड के प्लांट को अगर टच कर रहा होगा तो दूसरा, मतलब वैसे तो टच नहीं करेगा प्रैक्टिकली, लेकिन ये समझ लो कि वो दूसरा लगभग दूसरे के पास पहुंच जाएगा, वो उसे टच नहीं करेगा लेकिन पास पहुंच जाएगा उसके काफ़ी। तो इस टाइप की लगभग एक जो डिस्टेंस है वो है अपनी तीन मीटर की। तो यूजुअली पॉपुलर को हम तीन मीटर पर लगा देते हैं। तो ये स्पेसिंग रहती है पॉपुलर के केस में। अब किस टाइप का प्लांटेशन है वो आप समझ गए होंगे कि रो टू रो प्लांटेशन है, ठीक है। तो यहाँ पर है एले क्रॉपिंग, आपको ये समझ में आ गई होगी। दूसरा, अगर आप इसमें जैसे आपने देखा होगा कि अगर कंपटीशन वाली चीज़ें रिड्यूस करनी है तो क्या करेंगे हम, इसका जो क्राउन वाला है यहाँ पर प्रूनिंग करते रहते हैं, जैसे ये क्राउन जल्दी से क्लोज ना हो। आपको दिख रहा होगा यहाँ पर अगर क्राउन जल्दी क्लोज हो जाएंगे तो यहाँ की जो क्रॉप है उसे लाइट नहीं मिलेगी, तो क्रॉप अपनी प्रॉपरली ग्रोथ नहीं कर पाएगी। यही एक रिजल्ट होता है कि पॉपुलर या इस टाइप के खेतों में जो अपना जैसे गेहूं लगाते हैं पॉपुलर में, तो उसका जो अब मिड अप्रैल पे पकना होता है वो लगभग अप्रैल के एंडिंग तक, लगभग दस पंद्रह दिन पीछे खिसक जाता है मैच्योरिटी। ये मैं जस्ट पॉपुलर एक एग्जांपल के रूप में बोलता हूँ, ऐसा नहीं कि हमेशा पूरे देश में केवल पॉपुलर ही है, और भी स्पीसीज हैं, यूकेलिप्टस है, ठीक है, एलेंथस एक्सल्सा है, एलेंथस महाराष्ट्र में, एलेंथस एक्सल्सा। हाँ, एक बात और लिख लो, ये है जिसे बोलते हैं महारूख। आपके पास जो भी नोट्स है उस पर लिख लिया। इसका क्या है, एलेंथस एक्सल्सा, जो नागपुर में है। तो नागपुर वालों को मुझे नाम तो याद नहीं है, वहाँ पर एक एरिया है, कोई टेम्पल है, तो उसके आसपास जो क्रिकेट बैट बनाते हैं, किसके क्रिकेट बैट, तो नागपुर में क्रिकेट बैट जो बनते हैं वो इस एलेंथस एक्सल्सा के बनते हैं। मारू मीन्स इसे एक ऐसे आइडिया ले सकते हो कि साउथ इंडिया में जो क्रिकेट बैट बन रहा है, अब वो जो सेलेक्स है जो जम्मू कश्मीर वाले उगा रहे हैं वो तो यहाँ उगा नहीं सकते, तो यहाँ पर ये एलेंथस एक्सल्सा के लगते हैं। तो उस टाइप से Agroforestry में वो लोग एलेंथस एक्सल्सा ले रहे हैं, तो ये चलता रहेगा। अब ये हो गया अपना एले क्रॉपिंग। कंपोनेंट याद रखो कि इसमें एक तो ट्री क्रॉप है, दूसरी अपनी क्या है, एग्रीकल्चर क्रॉप। अब इसी में आगे चलते हैं तो दो टर्म बहुत आते हैं, एक है विंड ब्रेक और दूसरा है शेल्टर बेल्ट। ये थोड़े कंफ्यूजन कर सकते हैं, इसलिए ध्यान से सुनना है। पहला टर्म कौन सा है, शेल्टर बेल्ट। देखो शेल्टर का मतलब छाई, ठीक है, छाई तो बात कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये पूरी की पूरी बेल्ट है, बेल्ट का मतलब कोई पट्टी है। तो आप यहाँ पेड़ों की पट्टी बनाओगे, पेड़ों की एक शेल्टर बनाओगे, तो ये बेल्ट इस हिसाब से बना रहे हो, या पेड़ों की ये जो बेल्ट बना रहे हो उसके पीछे पर्पज है शेल्टर देना। शेल्टर किसको दे रहे हो, आपके चाहे घर है आपका, चाहे ये फार्म है, जो भी है, इसको एक टाइप से आप शेल्टर प्रोवाइड करवाना चाहते हो, इसलिए आप यहाँ पर पेड़ों की एक बेल्ट लगा रहे हो।
तो यूजुअली अब हम इंडिया में क्योंकि नॉर्मल कंडीशन है तो हम ज़्यादा कुछ लगाते नहीं हैं, लेकिन जो मिड लैटिट्यूड या कोल्ड एरिया के हैं, जैसे कि यूरोप में जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में थोड़ा खिसक जाते हैं या रसिया वाले रीजन के हैं, तो उनके यहाँ होता है क्या, जब पोलर विंड आती है, दर वाली कोल्ड वाली चिल्ड, तो पोलर विंड जो कोल्ड विंड है अगर वो सीधी की सीधी आ गई तो मकान को तो नुकसान पहुंचाती है। उस कोल्ड विंड में अगर इनके जो एनिमल चल रहे हैं, वीट क्रॉप है, जो भी उनने क्रॉप लगाई उसको भी बहुत लॉस पहुंचाते हैं। तो इस वजह से वो क्या करते हैं कि इस टाइप के पेड़ों को लगा देते हैं जिससे ये विंड जो है वो थोड़ी ऊपर अपलिफ्ट हो जाए, जिससे नीचे का जो टेम्परेचर है वो उतना तेजी से ना गिरे, तो वो बच जाए। अब शेल्टर बेल्ट की अगर बात की जाए तो आप पे क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहले आप शेल्टर बेल्ट का जो पिक्चर है उसे ध्यान दो कि ये पूरा पूरा बेल्ट है। तो जब इतना बड़ा बेल्ट बनाओगे तो आप कैसे बनाओगे, तो आप क्या करोगे, यहाँ एक साइड से प्लांट लगाना शुरू करोगे। मैं यहाँ पर ये एक छोटी सी रो बना रहा हूँ, ये पूरा का पूरा फिर लंबी से जाएगा। तो इसमें आप क्या करोगे कि यहाँ बीच में लगाओगे बड़े पेड़, फिर उससे थोड़े छोटे, उससे थोड़े छोटे छोटे छोटे, इस साइड भी छोटे छोटे। तो ये क्या होगा, एक ट्रायंगुलर शेप बन जाएगा। और ट्रायंगुलर शेप का मतलब क्या है कि जैसे एक आपने मिट्टी की बंधिया डाल दी, तो उसका रिजल्ट क्या होगा कि जब इधर से कोई हवा आएगी तो इस बेल्ट से ऊपर उठ जाएगी। अब ये ऊपर एक बार हवा उठ गई तो उसे वापस गिरने में थोड़ा टाइम लगता है, जब तक टाइम होती है तब तक ये खेत को पार कर चुकी होती है या उसके घर को पार कर चुकी होती है। तो इस टाइप से इस हवा से वो एक टाइप से शेल्टर में आ गया, उसकी छाई में आ गया। अब अपने को क्या क्वेश्चन आते हैं इससे, पहला क्वेश्चन ये है कि इसके ये शेप से आते हैं कि इसका जो शेल्टर बेल्ट है उसका शेप क्या होता है। तो शेल्टर बेल्ट का शेप जो होगा वो है ट्रायंगुलर शेप। एक क्वेश्चन कंफर्म आ गया, इसे याद ही रखना है। दूसरा है इसकी विड्थ क्या है, विड्थ कितनी होनी चाहिए, चौड़ाई जो शेल्टर बेल्ट की है वो कितनी होनी चाहिए। देखो शेल्टर बेल्ट की चौड़ाई है वो उस हिसाब से होगी कि आप शेल्टर बेल्ट कितना ऊंचा उठाना चाहते हो, और कितना ऊंचा उठाना चाहते हो वो इस हिसाब से कि आप कितनी एरिया तक प्रोटेक्शन चाहते हो। मैं सिंपल वे में बोलूँ तो अगर हमने ये शेल्टर बेल्ट की ऊंचाई कर दी, ये ले लो शेल्टर बेल्ट, तो अगर इसकी ऊंचाई है एक मीटर तो ये अगले पंद्रह से अठारह मीटर तक के एरिया को शेल्टर, मतलब यहाँ से जो विंड उठेगी उसे वापस गिरने में जब तक वो गिरेगी तब तक ये पंद्रह से अठारह मीटर का एरिया कवर कर चुकी होगी। तो ये बेल्ट अपनी हाइट से लगभग पंद्रह से अठारह मीटर तक, मतलब पंद्रह से अठारह गुना तक प्रोटेक्शन दे देता है। तो इसका मतलब यह है कि आपको कितना बड़ा एरिया कवर करना है उतनी आपको देनी पड़ेगी इसकी हाइट, और जितनी हाइट दोगे उसी के हिसाब से आपको करनी पड़ेगी इसकी चौड़ाई।
हालांकि अब इतनी चीज़ें मैथमेटिकल कौन कैलकुलेशन करेगा, तो अपन को एग्जाम निकालना है तो सिंप्लिसिटी के लिए सीधी सी बात याद रखो कि एवरेज जो अगर विड्थ बोला जाए तो वो 50 मीटर होती है और ज़्यादातर में इसी में निपट जाते हैं क्वेश्चन। दूसरा अगर आपको कोई क्वेश्चन और आएगा, मतलब सॉरी तीसरा क्वेश्चन अगर कोई आता है वो आपसे आता है ये वाले रेशियो पे कि यूजुअली शेल्टर बेल्ट है उसकी हाइट, विड्थ और लेंथ में क्या रिलेशन है। इसके कहने के पीछे एक पर्पज है कि अगर शेल्टर बेल्ट आप एक मीटर हाइट का कर रहे हो तो शेल्टर बेल्ट की जो चौड़ाई है वो कितनी होनी चाहिए। आप बिल्कुल वैसे ही समझ लो कि जैसे एक पोल है, अगर तुम सीधा खड़ा कर दोगे इसका मतलब ऊंचाई ज़्यादा है और चौड़ाई कम है। दूसरा ऐसा कर सकते हो जिसकी उसकी ऊंचाई जो है वो कम है, चौड़ाई काफ़ी ज़्यादा है। तो क्या होगा कि इसके कंपेयर में ये ज़्यादा इफेक्टिव होगा विंड को ज़्यादा अच्छी तरह से ऊपर उठाने में, क्योंकि इसने ग्रेजुअली विंड को उठाई होगी। तो यहाँ पर वही बात चलती कि आखिर इसकी जो हाइट है और विड्थ है उसके बीच में क्या रेशियो होना चाहिए। तो ये रेशियो होता है एक बाई दस का। ये कई बार पूछा जा चुका है कि इसके बीच का रेशियो एक बाई दस का होता है। अब तीसरा कई बार क्वेश्चन होता है कि इसकी देखो हाइट, जो अपना शेल्टर बेल्ट है इसे एक बार मिटा लूँ, इसे कहाँ से होता है, तो इसकी जो हाइट का है, मान के चलो हाइट है एक मीटर, तो अपन को विड्थ लेनी पड़ेगी इसकी दस मीटर, वन मीटर बाय दस मीटर। अब इसकी बात कर रहे हैं कि इसकी लंबाई कितनी होनी चाहिए। अब लंबाई ऐसा तो नहीं कि आपने यहाँ से भी दस मीटर का बना दिया, बोला इतने में हमारा शेल्टर बेल्ट ने काम कर दिया। तो बोला है कम से कम बेल्ट जो इसकी लंबाई है वो इसकी जो हाइट है उसके पच्चीस गुना तो हो, मतलब एक थोड़ा लंबा तो हो जिससे कम से कम वो थोड़ा इफेक्टिव भी हो। ऐसा नहीं कि आपने थोड़ा कर दिया और काम हो गया। अब अगर शेल्टर बेल्ट के नेगेटिव की बात की जाए तो अब इतना तो कर लिया हमने, पॉजिटिव चीज़ें देख ली, लेकिन इसके साथ कुछ नेगेटिव भी होंगे। और उन नेगेटिव में सबसे बड़ी बात ये होती है कि आप जब शेल्टर बेल्ट बना रहे हो तो यहाँ देखो कि ज़मीन का एक बहुत बड़ा पार्ट जो है वो अकेले इस बेल्ट ने कवर कर लिया। तो इस शेल्टर बेल्ट ऐसी जगह पे किया जा सकता है जहाँ ये समस्या है, कोल्ड या वार्म विंड की समस्या है, तेज हवा है, आंधियाँ हैं, इनकी समस्या है। और दूसरा ज़मीन सस्ती है। अगर ज़मीन महंगी है, आप दिल्ली में शेल्टर बेल्ट बनाओगे तो जितने का बोलते हैं ढोल नहीं उससे ज़्यादा का मजीरा फूट गए। तो यहाँ पर जितने का आपका फा-, फार्म है जो है उसमें प्रोडक्शन नहीं हुआ, उससे ज़्यादा की तो आपने कॉस्टली यहाँ ज़मीन में इन्वेस्ट कर दिया। तो उस टाइप की चीज़ है कि ये ज़मीन जहाँ चीप हो वहाँ बनाई जा सकती है। दूसरा शेल्टर बेल्ट में भी आपको वही फ़ायदा है, क्योंकि जब पेड़ लगे हैं तो उनसे जो आपको टेंजिबल और इनटेंजिबल बेनिफिट्स हैं वो भी मिलेंगे, वाइल्ड लाइफ को एक टाइप से हैबिटेट मिल जाएगा। तो ये जो जंगल के अपने जो पेड़ों के बेनिफिट हैं वो तो आपको यहाँ मिलेंगे ही मिलेंगे।
अब ये एग्री और सिल्वीकल्चर में हम इसे क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर आपके पेड़ कंपोनेंट हैं, इसके साथ साथ यहाँ पर जो आपके ट्री कंपोनेंट है वो वो हैं जो ग्रासेस से रिलेटेड कंपोनेंट है। और फिर फाइनली आपका यहाँ पर तो आपकी एग्रीकल्चर क्रॉप ही है। यहाँ पर इसने घर को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया है, लेकिन यूजुअली शेल्टर बेल्ट जो हम बनाते हैं वो अपने बड़े बड़े जो फार्म है उन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए बनाते हैं। तो ये चीज़ें याद रखना, शेल्टर बेल्ट में इतने से काम हो जाएगा। अब इसके साथ अगला, हाँ, शेल्टर बेल्ट पे बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं, यहाँ बाई चांस छूट गए हैं, लेकिन इस पे ऐसा समझ लो अगर कोई एग्जाम है और उसमें Agroforestry से क्वेश्चन आते हैं तो आप कंफर्म समझ लीजिए कि प्रोबेबिलिटी है कि एक या दो क्वेश्चन शेल्टर बेल्ट या विंड ब्रेक से आएंगे ही आएंगे। अब आगे चलते हैं तो अगला टॉपिक देख लेते हैं, विंड ब्रेक। विंड मतलब हवा, ब्रेक मतलब हवा को तोड़ने वाले। तो इसका पर्पस है कि आप जो हवा है उसे ब्रेक कर रहे हो, आप मतलब हवा की जो स्पीड है उसे ब्रेक कर रहे हो। आपका पर्पस वहाँ हवा को उस पूरे पूरे एरिया से उठा देना नहीं है, बस आप इतना चाहते हो कि जो हवा स्पीड से आ रही है वो रुक जाए, वो शांत हो जाए, जिससे कि उसका जो इफेक्ट है निगेटिव वो आप पर ज़्यादा ना पड़े। तो आप कैसे करोगे? जैसे कि ये विंड ब्रेक है, यहाँ पर जो है जैसे कि पेड़ों की एक लाइन लगा दी, ये है अपना एग्रीकल्चर का फील्ड। क्या हो रही है? एग्रीकल्चर। खासकर जैसे आपने देखा होगा कि वीट जो हम लगाते हैं, गेहूं लगाते हैं, वीट, वीट में क्या है कि जब उसकी मैच्योरिटी आ जाती है तो उसमें बालियां आ जाती हैं। अब बालियां होती हैं भारी, उसी टाइम पे आपने लगा दिया पानी, जो लास्ट वाटर देते हैं उसको इरिगेशन। अगर उस टाइम पे तेज हवा चल गई तो अपनी जो क्रॉप है वो थोड़ी लॉज हो जाती है, मतलब झुक जाती है। जो झुकते हैं उसे एग्रीकल्चर वाले पढ़ते हैं लॉजिंग, लॉजिंग टाइप के लोग पढ़ लेते हैं, लेकिन ये है लॉजिंग मतलब उसकी झुक जाना। वो थोड़ा नुकसान दे देता है क्रॉप को हार्वेस्टिंग के टाइम पे भी, और अगर उसकी रूट सिस्टम डैमेज हो गया तो थोड़ा फाइनल में प्रोडक्शन पे भी इम्पैक्ट पड़ जाता है। तो अब इस टाइप की लॉजिंग किससे होती है? हवा से। अगर हमने ये विंड ब्रेक लगा दी तो क्या लॉजिंग हो पाएगी? नहीं। तो इस टाइप से हम जो विंड का इफेक्ट है उसे रोकने के लिए बनाते हैं विंड ब्रेक। अब यहाँ पर ये एक रो है, एक रो जो है वो यूजुअली इफेक्टिव नहीं होती है। अब आपने देखा होगा कई बार बड़ी बड़ी बिल्डिंगों के सामने एक रो या दो रो में प्लांट लगा रहे, लगे रखे होते हैं, तो वो विंड ब्रेक का काम करते हैं, जैसी जिसकी रिक्वायरमेंट उसके हिसाब से। लेकिन अगर आपको ये विंड ब्रेक अगर इफेक्टिवली चाहिए तो आप जनरली दो या तीन पैरेलल रो लगा देते हो। अब यहाँ पर जो विंड ब्रेक है, यानी कि वैसे ही शेल्टर बेल्ट में भी सेम कॉन्सेप्ट चलता है, तो यहाँ पर जो जोन है, जैसे कि मैंने बोला हवा उठा दी इसने, थोड़ी बहुत तो ये भी उठाएगा और थोड़ी बहुत यहाँ से फिल्टर होके आ जाएगी, जबकि शेल्टर बेल्ट उसमें तो हवा फिल्टर होके लगभग आ ही नहीं पाती है, यहाँ पर थोड़ी बहुत फिल्टर होके आ जाती है। तो आप देखो कि ये जो हवा उठ के आई, ये यहाँ से आकर के इधर गिर रही होगी, तो ये जो जोन है जिसमें हवा का प्रभाव लगभग ना के बराबर होता है, शांत सा रहता है, इसे बोलते हैं क्विट जोन, शांत क्षेत्र। जबकि ये जहाँ पर ये जाग रखा है, जहाँ पर ये एक्टिविटी चल रही है, उसे बोलते हैं वेक जोन। तो इतना याद रखें कि ये क्विट जोन और वेक जोन जो टर्म है वो विंड ब्रेक, हालांकि कभी-कभी शेल्टर बेल्ट में भी यूज कर लेते हैं, लेकिन मेजोरिटी ये विंड ब्रेक में ही ये यूज करते हैं। कौन सा? क्विट जोन और वेक जोन। इसको कई बार क्वेश्चन आ चुका है, इसलिए बोल रहा हूँ कि क्विट जोन और वेक जोन को याद रखना कि होता क्या है। और यहाँ पर ये देख रखा है कि अगर इसकी हाइट है, हाइट को अगर एक यूनिट में ले लिया जाए तो जो अपना क्विट जोन है वो लगभग आठ से बारह मीटर जो यूनिट तक है वहां तक चलता है। ओके, अब अपना नेक्स्ट आ जाता है इसी में, एक है मल्टी स्पीसीज ट्री गार्डन। यहाँ पर क्या है, ट्री गार्डन, गार्डन तो है लेकिन उसमें ट्री है, और दूसरा वो भी मल्टी स्पीसीज है, मतलब बहुत सारे पेड़ हैं। तो जैसे कि आप कहीं भी चले जाओ, जैसे तराई रीजन में भी है कुछ हैं, तो बहुत सारे जो Agroforestry के प्रोजेक्ट चल रहे हैं, तो उन्होंने क्या कर रखा है कि इस टाइप का एक फार्म बनाया है, इसमें यहाँ पर एक स्पीसीज की रो प्लांटेशन कर दी, यहाँ दूसरी स्पीसीज है, यहाँ तीसरी है, चौथी है, पांचवी है, छठवीं है। तो स्पीसीज की यहाँ रो टू रो प्लांटेशन किया और हर रो में एक, एक, हर एक रो एक स्पीसीज इस टाइप से कर रखी है, या फिर इनकी मिक्सअप कर दो। तो इस टाइप के जो गार्डन्स बना रखे हैं जिनके बीच बीच में वो एग्रीकल्चर क्रॉप या अदर क्रॉप कर रहे हैं, तो ये अपनी हो जाती है मल्टी स्पीसीज ट्री गार्डन। मतलब एग्रीकल्चर क्रॉप ले रहा है या वो ट्री गार्डन है, ट्री गार्डन, तो उसमें भी इसी टाइप की चीज़ें चलती रहती है। इससे ज़्यादा कुछ अपने को ज़्यादा सेंस बनता नहीं है। देखो क्वेश्चन जो भी आते हैं अभी तक, आप जब भी उन्हें मल्टीपल देखोगे चॉइस क्वेश्चन में, तो क्वेश्चन उनसे आते हैं जो टर्म सीधे दिमाग में हाईलाइट हो। जैसे मल्टी स्पीसीज ट्री गार्डन, ये थोड़ी कंफ्यूजन क्रिएट करने वाले, इन पर क्वेश्चन नहीं बनती है, क्वेश्चन हाईलाइटेड नहीं होते हैं। जो सिंपल से टर्म होते हैं उन पर ज़्यादा क्वेश्चन हाईलाइटेड हो जाते हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन है जैसे agri silviculture system meaning, agri silviculture system है उसका मीन्स क्या है इसका, तो इसमें है एग्री और सिल्वीकल्चर, मतलब ट्री, एग्रीकल्चर और ट्री। तो इसका पहले ही ऑप्शन मिल गया एग्रीकल्चर क्रॉप और ट्री क्रॉप। अगर यहाँ फूडर क्रॉप और ट्री होती है तो क्या फूडर मतलब चारा, तो ये है सिल्वी और पास्चर, पास्चर सिस्टम। दूसरा एग्रीकल्चर क्रॉप फूडर और ट्री, तो ये क्या हो गया अपना, ये है एग्री सिल्वी पास्चर, और ऑल ऑफ these का ऑप्शन नहीं है। अब अपन आगे आते हैं तो दूसरा अपना आता है वो है सिल्वी पास्चर सिस्टम। राजस्थान वाले इसे याद रखें या वैसे भी सिल्वी पास्चर सिस्टम बहुत आता है। उसमें क्या है, सिल्वी ये पास्चर का मतलब ग्रासलैंड है, मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको। तो इसका एक जो सबसे फेमस एग्जांपल है वो है protein bank. Silvi pasture system में और भी बहुत सारे सिस्टम आते हैं, सभी बताने की इसलिए ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो क्वेश्चन आता है वो प्रोटीन बैंक से ही आता है।
उसमें क्या है, प्रोटीन मतलब जो आप खाते हो, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट। तो यहाँ पर आपने जो पेड़ लगा दिए हैं वो इस टाइप से लगाया कि उनकी पत्तियां जो हैं वो प्रोटीन रिच हैं और नीचे आप लगा रहे हो ग्रासेस वगैरह। तो वहाँ पर बात समझ में आ गया। तो ये जो एरिया है वो एक टाइप से आपके जो एनिमल्स हैं उनको एक प्रोटीन रिच सोर्स की तरह काम कर रहा है, इसलिए हम उसे बोलते हैं प्रोटीन बैंक। यूजुअली हम कहाँ करते हैं इसे? ऑब्वियसली हमने इसे ऐसे एरिया में कर रखा होगा जहाँ हमें खेती बाड़ी करना पॉसिबल नहीं है। अगर खेती बाड़ी होती तो यहाँ पर हम ग्रास नहीं उगा रहे होते, यहाँ पर हम गेहूं या कुछ और उगा रहे होते हैं। तो ये कैसे एरिया है जहाँ पर वाटर कम है, मतलब कहाँ सेमी एरिड रीजन, कहाँ के, राजस्थान के। तो जो सेमी एरिड रीजन है वहाँ पर यूजुअली हम इस टाइप के प्रोटीन बैंक जैसे सोर्स को हम चूज करते हैं। इसलिए मैंने आपसे बोला कि राजस्थान के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। दूसरा क्या है, जैसे वेस्टलैंड वगैरह है, जहाँ पर वही है वेस्टलैंड है, यानी कि ज़मीन अभी इतनी सुटेबल नहीं है कि वहाँ कोई क्रॉप ली जा सके, या ज़मीन में जैसे हार्ड पेन वगैरह की फैसिलिटी प्रॉब्लम्स हैं, इशू हैं, तो उस केस में हम यूज कर लेते हैं। अब मुद्दा है यहाँ ट्री स्पीसीज का, जो, जो पेड़ है वो कौन से लेंगे। तो हम पेड़ वो लेंगे जिनमें प्रोटीन काफ़ी अच्छा है, और दूसरा हम बना किसके लिए रहा है, एनिमल्स के लिए, मीन्स जैसे अपने बकरी वगैरह है इनके लिए। तो जो पत्तियां हैं वो इस टाइप की हों कि ये बकरियां वगैरह बहुत ज़्यादा खाती हों, जिसमें पहले आता है अपना बबूल, बबूल दर खाती है। दूसरा ल्यूसिना ल्यूकोसेफेला, ल्यूसिना ल्यूकोसेफेला इसे क्या बोलते हैं, सुबबूल। नाम याद रख लेना कि ल्यूसिना ल्यूकोसेफेला, इसकी फैमिली भी याद रखनी है, कई बार पूछी जा चुकी है। आगे आएंगे अपने ट्री स्पीसीज के थर्ड वाले में आ जाएगा। अकेसिया निलोट का आपको बता चुका हूँ, मिमोसेसी की फैमिली है। अल्बिजिया लीबैक और अल्बिजिया प्रोसेरा दोनों बता चुका हूँ, ये किसकी फैमिली है, ये भी मिमोसेसी के है। नीम बता चुका हूँ, नीम अभी नहीं आया आपका, इसका नाम है एजाडायरेक्टा इंडिका, फैमिली है मिलियासी, मिला था नीम में। ये ग्लेरिसीडिया याद रख लेना, प्रोसोपिस बता चुका हूँ। तो यहाँ पर आपको ये ग्लेरिसीडिया है, इसका बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ग्लेरिसीडिया को अक्सर हम पेड़ जो अपने खेत हैं उनकी मेड़ों पे लगा देते हैं। ग्लेरिसीडिया का पर्पज ही ये प्रोटीन के लिए लगाते हैं, मतलब एनिमल के लिए, जानवरों के लिए, चारा के लिए। दूसरा ग्लेरिसीडिया नाइट्रोजन बहुत फिक्स करता है, तो हम क्या करते हैं इसकी कि जो नाइट्रोजन तो फिक्स करेगा ही करेगा, ऊपर से इसकी जो पत्तियां हैं, जो ट्विग्स वगैरह हैं, इन्हें बाद में चॉप करके खेत में फेंक देते हैं, जिससे वहाँ पर एज ए ग्रीन मैन्योर भी यूज कर लेते हैं। तो यहाँ रहा अपना प्रोटीन बैंक। प्रोटीन बैंक के साथ सिल्वी पास्चर सिस्टम में खत्म हो जाता है अपना। अब अपना आ, अगला आता है वो है एग्री सिल्वी पास्चर, मतलब वो सिस्टम जिसमें एग्रीकल्चर भी पार्ट है, सिल्वीकल्चर भी पार्ट है और फॉरेस्ट भी है, मतलब एग्री है, पास्चर भी और सिल्वी भी है। तो इसका अगर बेस्ट एग्जांपल देखना है तो वो आते हैं अपने होम गार्डन। होम गार्डन कहाँ होते हैं जनरली, जैसे कि गार्डन का मतलब बगीचा, होम का मतलब घर। तो होता क्या है कि जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट वाले एरिया है या ट्रॉपिकल रेन एरिया है जहाँ बारिश ज़्यादा होती है, तो लोग क्या करते हैं कि घर के आसपास ये जो है इनका घर जो है वो इस साइड था, ये उनके ग-, इस साइड घर था, ये उनके घर के आगे का है। तो जब ये गली से आगे जाते थे तो इनकी इस साइड में उन्होंने ये गार्डन कर रखा है, इस साइड भी ये था। अब इस गार्डन में क्या है, यहाँ पर उन्होंने नारियल के पेड़ लगा रखे हैं ऊपर, नीचे उन्होंने एग्रीकल्चर की क्रॉप ले रखी है, बीच बीच में इन्होंने चारा उगा रखा है। तो इस टाइप से तीनों चीज़ें हो गई उन्हें। एग्रीकल्चर की क्रॉप मतलब यही नहीं कि वो गेहूं उगा रहे हैं, एग्रीकल्चर में बहुत सारी क्रॉप होती हैं, जो ट्यूबर क्रॉप है, क्लेम्बर हैं, जैसे अपने हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड हैं क्रॉप्स, क्लेम्बर वाली क्रॉप्स हैं जैसे तोरई वगैरह है, तो इस टाइप की चीज़ें उगा रहे हैं वो। ऊपर की क्रॉप जो पेड़ वाली क्रॉप है जैसे एरिका नट है, अखरोट है, नारियल है, ये भी लगा रहे हैं। तो मतलब ये वो है जिसमें तीनों कंपोनेंट हैं, इसे बोलते हैं हम होम गार्डन। अब अगर आपसे होम गार्डन की कोई क्वेश्चन आएगा तो पहला क्वेश्चन आपसे आता है कि इसके किस एरिया में करेंगे। तो देखो यहाँ पर आप खुद सोचो कि तीन तीन कंपोनेंट है, एक है ग्राउंड वेजिटेशन ग्रासेस वाली, मिडिल वेजिटेशन और एक है टॉप वेजिटेशन। एक ही एरिया में तीन वेजिटेशन है और तीनों की ज़रूरतें पूरी हो रही हैं, क्योंकि तीनों को सबसे बड़ा इशू है पानी। तीनों को पानी मिल पा रहा है तो ये तभी पॉसिबल है कि जब एरिया में बहुत ज़्यादा रेनफॉल होती हो, नहीं तो इनमें कॉम्पिटिशन बढ़ जाएगा। तो ये यूजुअली कहाँ होगी, हाई रेनफॉल वाले एरिया, और हाई रेनफॉल एरिया अपने कहाँ होती है, यूजुअली वेस्टर्न घाट और केरल में। तो इंडिया में जो होम गार्डन्स हैं इसका कॉन्सेप्ट जो सबसे ज़्यादा चलता है वो केरल में चलता है। तो आपको जब भी एग्जाम्पल में या क्वेश्चन जो आएंगे वो या तो आपसे हाई रेनफॉल एरिया पूछेंगे या आपसे दूसरा पूछ सकते हैं वो केरल। तीसरा यहाँ पर ये पूछ लिया जाता है कि तीन चार स्टोरी जो कैनोपी की है वो बनती है। इसके बाद किस में क्या होगा वो यहाँ पर चीज़ आपको बता चुके हैं। अब मुद्दा आता है इसमें कि स्पीसीज कौन कौन सी होंगी। अब देखो मेंस तो कुछ आपका एग्जाम है नहीं जिसमें आपको स्पीसीज के लिखना हो, बस आप एक बार बार थोड़ा बहुत देख लो कि साउथ वाले क्या है, बड़े पेड़ की बात की जाए तो कटहल उगा सकते हैं, मैंगो उगा सकते हैं और कोकोनट तो उनका मिलेगा, कोकोनट और बनाना केला तो मिलेगा ही मिलेगा। अब यहाँ पर कटहल का एक नाम है आर्टोकार्पस हेट्रोफिलस, ये कटहल का जो साइंटिफिक नेम है इसे याद रख लेना, आर्टोकार्पस हेट्रोफिलस। हर चीज़ को मतलब जैसे मैं बोल देता हूँ कि आप बोलोगे कहाँ कहाँ पर होगा, टेंशन मत लो, एक लिस्ट है जो आज ही शायद शाम तक आपको मिल जाएगी, जो ये सभी पेड़ों की पूरी पूरी साइंटिफिक नेम है उसमें। तो जो मैं आपको बता रहा हूँ बस आपको यही करना है कि उस लिस्ट पे क्लिक कर लेना है कि ये ये पढ़ना है, तो बस उन्हीं को याद रखना, उनका उसमें कॉमन नेम है, साइंटिफिक नेम और फैमिली है।
अब यहाँ होम गार्डन हो गया तो होम गार्डन के क्वेश्चन देख लेते हैं कि होम गार्डन कहाँ पर पॉपुलर है, तो बता दिया कि भाई केरला वाले रीजन में home garden is common in, तो यही क्वेश्चन चलते रहेंगे आगे भी। ये सेम से क्वेश्चन आते हैं, ज़्यादा टिपिकल क्वेश्चन नहीं है। अब आज जो है उनका अवार्ड होम गार्डन के लिए क्या है? अब देखो ऐसा है कि बहुत सारे टर्म हैं। शिफ्टिंग कल्टीवेशन को दुनिया में कहाँ बोलते हैं, तो वो पॉपुलर है, इसलिए मैंने आपको बता दिया कि उस पर क्वेश्चन ज़्यादा आ जाते हैं। एले क्रॉपिंग को किस कंट्री में क्या बोलते हैं, और भी चीज़ें हो सकती हैं, उन्हीं में ये होम गार्डन पूछ लिया। अब अगर आप ऐसे ही पढ़ते रहोगे ना तो Agroforestry फिर दस साल में होगी। तो ये चीज़ें कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है। ऐसे कभी कभार क्वेश्चन आ जाते हैं बाई चांस, यहाँ पर आपको डालने के पीछे रीजन ही यही है। ये नहीं था कि मैं आपको समझाऊं कि जावा को किसमें फिर किस कंट्री में, हाँ हाँ, ये डालने के पीछे रीजन यही है कि इस टाइप के भी क्वेश्चन आ जाते हैं, इनमें विधना नहीं है, क्योंकि इनमें फंसने का मतलब है कि ऐसे जो दो चार क्वेश्चन है उससे आपके सिलेबस डबल ट्रिपल हो जाता है और फिर उसमें Forestry हो पाएगा, आपका अदर ऑप्शन नहीं हो पाएगा। तो ऐसे केस में क्या बोल रहे हैं, छोड़ दो, इनका कोई फायदा नहीं होता, कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है। नेक्स्ट, अब कुछ सिस्टम ऐसे आ जाएंगे जैसे वहां पर बोला था कि एक अपना एग्रीकल्चर है, दूसरा Forestry है, तीसरा ग्रासलैंड है। अब कुछ हो गए कि जो इस फ्रेमवर्क में नहीं बैठ पाते हैं तो उन्हें हम अदर सिस्टम करके कर देते हैं। उनमें पहला है सिल्वी पियरी। इसमें पियरी क्या है, जो एपीकल्चर है, एपीकल्चर कैसे बोलते हैं, ये टर्म याद रख लो, जो अपना हनी बी पालन करते हैं, मधुमक्खी पालन करते हैं, तो हन, हाँ, जो हनी बी है उसको बोलते हैं एपिस डोर्सेटा, उसका साइंटिफिक नेम है। तो एपिस डोर्सेटा, एपिस जो जीनस है उसी से उसका जो साइंस बना उसे बोलते हैं एपीकल्चर। तो जो सिल्वी पियरी है, वो सिल्वी पियरी का मतलब क्या है, एपियरी, एपियरी यानी कि एपीकल्चर। तो इसका मतलब है पेड़ और हनी बी को जोड़ दिया है, यानी कि आप देखो हनी बी को क्या चाहिए, उसे चाहिए फ्लावर जिससे वो लेगा परागकण या एक्सट्रैक्ट करेगी रस, और उसी को इकट्ठा करके शहद बनाएगी। तो आपने क्या किया, यहाँ हनी पालन को पेड़ों के साथ जोड़ दिया, तो वो है अपना सिल्वी पियरी। अब इसमें भी कुछ फेमस ट्री हैं जिन्हें हम जनरली लगाते हैं, क्योंकि हनी भी जहाँ भी पालन किया जा रहा है, जैसे राजस्थान में भी काफ़ी लोग कर रहे हैं, तो वो लोग क्या करते हैं कि जब अपने यहाँ गर्मियाँ आती हैं तो वो जो तराई रीजन है, हाँ, रुद्रपुर वगैरह का जो उत्तराखंड का रीजन है हिमालय की तराई में, तो वो गर्मियों के टाइम पे अपनी मधुमक्खियों को वहाँ लेके जाते हैं और फिर वापस यहाँ लेके आते हैं। ऐसा क्यों करना पड़ता है? क्योंकि देखो जैसे आप ऐसा नहीं कर सकते कि पंद्रह दिन आज खा लो और फिर अगले पंद्रह दिन भूखे रहो।
वैसे ही हनी बीज के साथ है, इन्हें जो फ्लावर है या जो फूड है वो तो कंटिन्यू चाहिए, जबकि हमारा जो मानसून है वो उसके साथ थोड़ा मिसमैच होता है। प्लांट है वो एक टाइम पर लीफ सेटिंग कर देते हैं, तो इनकी समस्याएं खड़ी आ जाती हैं। तो यहाँ पर जब हम इस टाइप की चीज़ें कर रहे हैं, जहाँ हम पेड़ ही लगा रहे हैं मधुमक्खी के लिए, तो ऑब्वियसली हम वहाँ पर ऐसे पेड़ लगाएंगे जिनमें फ्लावर साल भर आते रहें। चाहे तो हम मिक्स करके कर दें, मतलब ऐसे कर सकते हैं कि एक पेड़ होगा जिसमें जनवरी में आए, दूसरी स्पीसीज होगी जिसमें मार्च में आए, किसी में उसके दो महीने। तो इस टाइप से एक में फ्लावरिंग खत्म हो रही होगी तो दूसरे में आ रही होगी। तो इस टाइप से हनी बी को साल भर मिलती रहे। दूसरा, हम वही पेड़ लगाएंगे जो इंडिया में उगते होंगे, अंडमान निकोबार से तो ढूंढ नहीं लाएंगे। तो हमारे यहाँ क्या है, जैसे कि जामुन है, जामुन को काफ़ी अच्छा लगा देते हैं क्योंकि इसके फल में जो पोलन ग्रेन है वो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी होते हैं। दूसरा कैसिया स्पीसीज है, कैसिया में तुमने देखा होगा अमलतास आता है, कैसिया फिस्टुला जो है अमलतास, उसे भी यूज़ कर लेते हैं। और ग्लिरिसीडिया तो मैंने अभी आपसे बोला कि इसकी जो लीव्स है उन्हें फार्म में डाल देते हैं ग्रीन मैन्योर के लिए, तो ये ग्लिरिसीडिया भी यूज कर लेते हैं। यह है सिल्वी पेरी। इसके साथ साथ एक और आता है, उसे बोलते हैं हम एक्वा Forestry. अब इसका क्या इशू है कि जैसे कुछ एरिया है जो करना चाहते हैं, ये अपने फिशिंग फिशरी को करना चाहते हैं, मछली पालन करना चाहते हैं। देखो अब मुद्दा ये मछली खाएगी क्या? अगर आप मछली के लिए बाहर से दाना खिलाएंगे तो दाना आपको खरीदना पड़ेगा, तो आपके फिशरी का जो प्रोडक्शन है वो आपको कॉस्टली पड़ जाएगा। आप चाहते हो सस्ते में प्रोड्यूस हो, तो आप क्या करोगे, अगर मछली ही है तो इसको खाना भी यहीं होना चाहिए। तो जो मछली है वो क्या खाती है, जो स्मॉल जो डाइटम्स हैं, एल्गी है उसे। तो फिर एल्गी कैसे प्रोड्यूस होगी? तो उसके लिए आप क्या कर देते हो कि यहाँ पर पेड़ लगा देते हो। अब जब ये पेड़ लगेंगे तो इनकी पत्तियां झड़ेंगी, पत्तियां झड़ेंगी तो क्या होगा, पत्तियां जब यहाँ पर सड़ेंगी, गलेंगी, टूटेंगी, तो कुछ पत्तियां तो ऐसी होंगी कि जो पानी में न्यूट्रिएंट बढ़ाएंगी, न्यूट्रिएंट बढ़ाएंगी तो उससे एल्गी की ग्रोथ बढ़ेगी, एल्गी बढ़ेगी तो फिशेस जो है छोटी फिश उस एल्गी को खाएगी, फिर उस छोटी को बड़ी फिश और उसको भी फिर बड़ी फिश, तो इस टाइप से पूरी साइकिल चलेगी। दूसरा है कुछ मछलियाँ भी हैं जो इनकी पत्तियां जो है उनको भी खा जाती हैं। तो इस टाइप से ये एक्वा Forestry का मतलब, एक्वा मतलब पानी, Forestry मतलब पेड़। तो एक्वा Forestry में यही चीज़ें चल रही होती हैं, जिसमें अपन सुबाबुल, ल्यूसिना ल्यूकोसेफेला जो सुबाबुल है वो काफ़ी ग्रो करते हैं उसके पेड़ों के आसपास। दूसरा अगर बात किया जाए, जैसे यहाँ की बात नहीं कर रहा हूँ कि अगर वाटर लॉगिंग एरिया में कोई पेड़ लग सकता है, इस टाइप के हम लगा सकते हैं, तो वो आता है अपना अकेसिया निलोटिका, निलोटिका, उसे यहाँ मेंशन कर लेना अपने नोट्स में, वो यहाँ पर है नहीं। बबूल भी काफ़ी अच्छा ग्रो कर जाता है ये वाटर लॉगिंग के आसपास, क्योंकि वो इनमें सर्वाइव कर जाता है।
अब एक्वा Forestry के बाद अपने इस फ्रेमवर्क की बात की जाए तो पहले हम स्ट्रक्चर के बेसिस पे पढ़ रहे थे, जिसमें हमने देख लिया था nature of component. Nature of component में हम इन चीज़ों को यहाँ तक कवर कर चुके हैं, जिसमें ये विंड ब्रेक, शेल्टर बेल्ट है, ये जो सॉइल कंजर्वेशन है ये वगैरह इसलिए छोड़ दिया क्योंकि इनका कोई सेंस नहीं है अपने लिए। फिर यहाँ सेल्वी पास्चर है जिसमें प्रोटीन बैंक है। इसके बाद एग्रो सिल्वी पास्चर जिसमें होम गार्डन है, और अदर सिस्टम में आपको एपीकल्चर और एक्वा Forestry पढ़ा दिया है। ये जो चीज़ें हैं अगर इनका सेंस होता तो मैं आपको बिल्कुल पढ़ा था, इसलिए इन्हें छोड़ देना। तो यहाँ पर अगर बोला जाए तो अपने ये नेचर ऑफ कंपोनेंट के बेस पे कि ये कोई भी सिस्टम है वो किस किस टाइप के कंपोनेंट से मिलकर बना है, इसे हम पढ़ चुके हैं। अब हम देखेंगे इनके अरेंजमेंट ऑफ कंपोनेंट। अरेंजमेंट मतलब क्या आपने जो अरेंजमेंट किया है वो कोई स्पेसिफिक अरेंजमेंट है या बस ऐसी खाली पीली का कुछ भी है। जैसे कि पहला है स्पेशल अरेंजमेंट। स्पेशल मतलब आपने वो जो अरेंजमेंट किया है, जो पेड़ है वो किसी न किसी स्पेसिफिक पैटर्न को फॉलो करते हैं। चाहे आपने खेत है उसकी बाउंड्री पे आपने प्लांटेशन की हो तो केवल बाउंड्री बाउंड्री पे ही मिलेगी आपको, या आपने वहाँ एले क्रॉपिंग की तो रो रो में ही चल रही होगी, वो पेड़ कहीं बीच में ऐसी खाली पीले नहीं मिलेंगे। जबकि टेम्पोरल मतलब इनके कोई अरेंजमेंट का कोई पैटर्न ही नहीं है। जैसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन एरिया, इनने इस पूरे एरिया को साफ किया, जो बड़े बड़े पेड़ कहीं रह गया, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, कोई यहाँ है, कोई इधर है, जो बड़े बड़े पेड़ रह गए उन्हें कहीं इन्हें छोड़ छोड़ दो, ज़्यादा बड़े हैं, टूट वो मतलब आग लगाने के बाद इनका कुछ होगा नहीं और काटने की ज़रूरत नहीं है, तो वो कुछ बड़े बड़े पेड़ बीच में छोड़ दिए और नीचे एग्रीकल्चर करने लगे। तो अब इस टाइप का सिस्टम क्या हो गया अपना शिफ्टिंग कल्टीवेशन। तो यहाँ पेड़ जो कंपोनेंट है उनका कोई स्पेसिफिक डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, तो ये हो गया उनका टेम्पोरल। तो अपना अरेंजमेंट के हिसाब से देखा जाए यहाँ तो अरेंजमेंट के हिसाब से एक स्पेशल अरेंजमेंट है और दूसरा टेम्पोरल। तो यहाँ स्ट्रक्चर के बेसिस पे जो अपना सिल्वीकल्चर, ये स्ट्रक्चर के बेस पे जो अपना Agroforestry सिस्टम का क्लासिफिकेशन था वो कंप्लीट हो गया। अब अपन उनके देखेंगे फंक्शन के बेसिस पे कि Agroforestry सिस्टम हमें क्या फंक्शन देगा। तो देखो जैसे ट्री है और दूसरी एग्रीकल्चर क्रॉप, तो फंक्शन क्या हो गया, हमेशा दो ही होते हैं, या तो प्रोडक्शन करेगा या प्रोटेक्शन है। प्रोटेक्शन से वही जो पेड़ों के जो अपने टेंजिबल और इंटेंजिबल बेनिफिट पड़े थे Forestry के, बस वही लगा देना है, वही काम है, सेम चीज़ है, क्योंकि पेड़ कंपोनेंट जो यहाँ है वो वहाँ है, वही काम करेंगे। अब अगर इनका तीसरा वाला जो अपना था सोशियो इकोनॉमिकल क्लासिफिकेशन है Agroforestry का, उसके देख लिया जाए तो सोशियो इकोनॉमिकल में क्या आएगा कि आप जो Agroforestry कर रहे हो या आपके आसपास के जो लोगों ने, आपके रीजन के लोगों ने जो Agroforestry सिस्टम को अडॉप्ट किया है वो किस पर्पज के लिए किया है।
पहला आपने देखा होगा कुछ फार, फार्मर जो होते हैं वो अपने खेतों के आसपास कुछ पेड़ लगा देते हैं। वो पेड़ का उनका मतलब ये नहीं होता कि इस पेड़ को वो काटेंगे फिर बेचेंगे और उससे करोड़पति होंगे और ये पेड़ बेच करके किसी टाटा वाली कंपनी को देंगे जो पेपर बनाएगी। हाँ हाँ, उनका वो पर्पज नहीं होता है। उनका केवल इतना पर्पज है कि ये पेड़ जब बड़े हो जाएँगे तो इन्हें काट देंगे। काटने से जो लकड़ी जनरेट होगी वो उनके घर में जलाऊ लकड़ी हो जाएगी, काम में आ जाएगी। अगर घर का कोई मरमर हो गया तो उसे भी चाहिए लकड़ी। तो इस टाइप से जो काम चल रहा है, उनका जो पर्पज है वो अपने जो सिस्टम है उसको सरवाइव करना है। उनका कॉमर्शियल या इंडस्ट्रियल पर्पज नहीं है। वो सबसिस्टेंस बोलते हैं इसे। बस इतना उगा लो जिससे अपना काम चल जाए, अपनी जो बेसिक नीड्स है वो फुलफिल हो रही हों। तो उनका जो Agroforestry है वो है subsistence agroforestry system. Same term, यही तीन जो तीन टर्म है वो एग्रीकल्चर में भी अप्लाई होते हैं। जो सबसिस्टेंस फार्मिंग है एग्रीकल्चर में, उसका भी पर्पज यही है कि फार्मर उतना उगाता है, वो वो चीज़ें उगाता है जो उसे कंजप्शन के लिए चाहिए, उसको एक नॉर्मल कंजप्शन घर की ज़रूरतों के लिए चाहिए, उसे कोई बहुत बड़ी चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं होती है। दूसरा है इंटरमीडिएट। इंटरमीडिएट का कहना यह है कि देखो हम इतना उगाएँ कि हमारे घर की ज़रूरतें भी पूरी हो जाएं और फिर सपोज हमें गाड़ी चाहिए, किसी को मोबाइल चाहिए, तो इस टाइप की जो ज़रूरतें हैं जिनमें हमें पैसा लगता है, तो ये पैसे भी इनसे कहीं मिल जाए थोड़ा बहुत। तो एक टाइप से ये इंटरमीडिएटरी है जहाँ ये अपने घर को भी पालना चाहते हैं, उसके साथ साथ कुछ कॉमर्शियल गेन भी चाहते हैं, लेकिन इनका किसी इंडस्ट्री से कोई लिंकेज नहीं है। इनका पर्पज है कि पेड़ लगाओ, पेड़ों को काट के मार्केट में बेच दो, चाहे वो कारपेंटर वाले लेके जाए, प्लाईवुड वाले लेके जाए या पेपर पल्प वाले लेके जाए, कोई लेके जाए कोई मतलब नहीं, जो पैसे देते हैं वो लेके जाए। तो ये है इंटरमीडिएटरी। और थर्ड जो अपना है वो है कॉमर्शियल Agroforestry. यहाँ पर जो Agroforestry जो सिस्टम कर रहे हैं वो बिल्कुल वैसे ही है जैसे कॉमर्शियल एग्रीकल्चर है। ये किसी ना किसी पर्टिकुलर इंडस्ट्री से लिंक है, इनका पूरा जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी बड़े लेवल पे प्रोड्यूस करते हैं और उसी किसी पर्टिकुलर इंडस्ट्री को सप्लाई कर देते हैं। ये उससे जो पैसा गेन होता है उससे अपने काम चलाते रहते हैं। जैसे कि मणिपुर में मैंने बोला बोला था आपको कि ऑयल पाम की प्लांटेशन की जा रही है, रबड़ की प्लांटेशन केरला वगैरह में है, कोकोनट की प्लांटेशन साउथ इंडिया में है, पॉपुलर की प्लांटेशन तराई रीजन में है, यूकेलिप्टस है, यूकेलिप्टस यूकेलिप्टस की प्लांटेशन जो महाराष्ट्र महाराष्ट्र का जो अरे महाराष्ट्र का डिस्ट्रिक्ट का नाम चंद्रपुर, चंद्रपुर रीजन में जो बिल्ट है, बल्लारसा जो पेपर मिल है, तो उसके आसपास जो प्रोडक्शन किया जा रहा है तो ये यूकेलिप्टस पे ही है। नॉर्थ ईस्ट इंडिया में जो पॉप जो पेपर और मैन्युफैक्चरिंग की है, पेपर और पल्प मैन्युफैक्चरिंग की जो इंडस्ट्रीज है वो बम्बू बेस्ड है। एमपी में भी ये यूकेलिप्टस और बम्बू को यूज किया जाता है। तो इस टाइप की जो इंडस्ट्री है इनका किसी कॉमर्शियल से लिंकेज है। तो इस टाइप से अपना क्लासिफिकेशन जो उनकी सोशियो इकोनॉमिकल एस्पेक्ट है Agroforestry सिस्टम के, उसके बेस पे कर लिया। अब अपना लास्ट आता है, इसको देख चुके हैं। अब लास्ट आता है इकोलॉजिकल बेसिस। इकोलॉजी के हिसाब से कैसे है, मतलब ये इकोसिस्टम के हिसाब से देखा जाए तो ये एग्रो कौन सा Agroforestry किस टाइप के क्लाइमेट में, किस टाइप के सिस्टम में उग रहा है। तो पहला देख लो अपन, जैसे कि केरला वाले हैं, वो वो रीजन के Agroforestry सिस्टम है जहाँ ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है, यानी कि बहुत या तो ह्यूमिड है या सब ह्यूमिड है। और केरल के ऑब्वियसली लो लैंड है, क्योंकि ट्रॉपिकल वाले चीज़ों को हम लो लैंड बोलते हैं, जो बिल्कुल समुद्र के किनारे वाले रीजन के हैं। तो ये लो लैंड वाले ह्यूमिड और सब ह्यूमिड रीजन के Agroforestry सिस्टम है, जिसमें अपना आ जाता है जैसे कि होम गार्डन केरल वाला। फिर थोड़ा अगर ज़मीन की ऊंचाई और बढ़ा दी जाए तो फिर हम बोलते हैं उसे, या तो आप ऐसे समझ लो कि ये समुद्र का लेवल है, इससे ऐसी ज़मीन को ऊपर बढ़ा रहे हो, या फिर ऐसे समझ लो कि ये समुद्र का लेवल है, ये अपना ये इधर पानी हो गया और आप यहाँ से अंदर की तरफ इंटर कर रहे हो या ऊपर की तरफ चढ़ रहे हो, एक ही जैसी कंडीशन बनती है। तो ये दूसरा आएगा अपनी सेमी एरिड रीजन, जैसे कि राजस्थान वाला रीजन, जैसे अपना राजस्थान हो गया, तेलंगाना हो गया, ये थोड़ा मतलब अंदर के रीजन है, अंदर के रीजन है तो यहाँ पर जो पानी है वो थोड़ा कम मिलेगा। तो फिर अपना दूसरा है सेमी एरिड रीजन में जो Agroforestry सिस्टम है, जैसे कि अपना अभी मैंने बोला था एलेंथस एक्सेल्सा को जैसे नागपुर वाले रीजन को उगा रहा है। इन अपने गुजरात को ले लो, गुजरात में जो नीम है वो काफ़ी ग्रो किया जाता है, क्योंकि इंडस्ट्री जो है वहाँ उन्हें नीम कोटेड यूरिया के लिए नीम के सीड चाहिए, तो वो जो नीम के सीड चाहिए जैसे वो ऑयल निकालेंगे तो उन्हें नीम चाहिए, तो इस टाइप का नीम लगाया जा रहा है जो कहाँ आ गया अपना इसमें सेमी एरिड रीजन में। तीसरा हाईलैंड, हाईलैंड मतलब पहाड़ियों की टॉप वाले पोर्शन पे जो अपने आ गए कहाँ, जो या तो अपनी साउथ इंडिया में देख लो तो नीलगिरी रेंज है, इधर अपने देहरादून है, दार्जिलिंग वगैरह है, या इधर हिमालय वालों में चले जाएंगे सिक्किम में, तो यहाँ पर क्या ऊंचाई पर उगा रहा है आपको, टी है, कॉफ़ी है, इस टाइप की चीज़ें उगा रहा है, तो वहाँ पर कौन सी स्पीसीज लगेंगे। अब एक कई बार ऐसा है, वैसे तो अभी तक क्वेश्चन नहीं मिला मुझे, लेकिन कहीं पहले के क्वेश्चन में कहीं आया था कि जो टी गार्डन है या कॉफ़ी गार्डन है उसमें कौन से प्लांटेशन को हम यूज करते हैं। तो यूजुअली जो है हम जैसे अल्बिजिया वगैरह है उन्हें यूज कर लेते हैं, अल्बिजिया है क्योंकि अल्बिजिया में कांटे नहीं होते हैं।
अकेशिया की कुछ स्पीसीज में जिनमें कांटे होते हैं तो कोई भी नहीं चाहता कि अपने फार्म में ऐसे कटीले वाले पेड़ लगाएँ। अल्बीजिया है, कई कई जगह एलेंथस एक्सेल्सा है, उसे भी लगा दिया जाता है। अब ये तो आपने इसका बेसिक जो था क्लासिफिकेशन वो समझ लिया, समझ लिया इसका मतलब है Agroforestry सिस्टम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया। अब इसके बीच के जो थोड़ी बहुत खचोरन बची है वो है। तो पहला मुद्दा है कि चॉइस ऑफ Agroforestry सिस्टम। हम कहीं भी कोई भी Agroforestry सिस्टम उगाएँ तो क्यों उगाएँ, और फिर हम हमारे पास इतने सारे Agroforestry सिस्टम, जैसे मैंने आपको सात आठ पढ़ा दिए हैं, अगर आप जब डिटेल में जाओगे तो ये डेढ़ सौ के ऊपर निकल आएँगे। तो इतने सारे जो Agroforestry सिस्टम है, अगर आप मान के चलो राजस्थान में किसी रीजन में है, अरावली के आसपास, और आप चाहते हो कि आपके यहाँ सिस्टम लगाएँ, तो आप कौन सा लगाओगे? तो आप लगाने से पहले कुछ बेसिक चीज़ों पे देखोगे। चीज़ें कौन-कौन सी हो सकती हैं, जैसे आपके पास एक तो फार्म है, जब यहाँ पर लगाओगे तो यहाँ पर एक पेड़ लगाओगे जो भी लगा रहे हो, दूसरा यहाँ पर एग्रीकल्चर क्रॉप लगा रहे हो कुछ, तीसरा आपके पास क्या हो गया, यहाँ का एनवायरनमेंट कैसा है। तो आपके पास अगर स्टेक होल्डर देख लिया जाए तो आपके पास पहला तो है सॉइल कंपोनेंट, दूसरा एग्रीकल्चर कंपोनेंट, तीसरा ट्री कंपोनेंट और चौथा एनवायरमेंटल कंपोनेंट, और जब ट्री है उसके लिए बाद में पांचवा आ जाएगा मार्केट कंपोनेंट। तो आप पहले पेड़ को ही अगर डिस्कस कर लें तो आप ये देखोगे कि जो पेड़ है वो फास्ट ग्रोइंग होना चाहिए, मतलब ये जल्दी से बढ़े, जल्दी से बढ़ेगा तो उत्पादन जल्दी मिल जाएगा, जिससे आपको जो नेट गेन है, मॉनेटरी गेन है, पैसा मिलना है वो जल्दी मिल जाएगा। दूसरा आप ये भी चाहोगे कि ये जो पेड़ है वो कम से कम नाइट्रोजन फिक्स करता हो, तो अगर ये पेड़ आपके खेत में दस साल रहा तो आपकी एग्रीकल्चर क्रॉप को थोड़ा बहुत तो नाइट्रोजन मिलेगा, मतलब ये नुकसान ना दे, उल्टा उसको थोड़ा पॉजिटिव करे। साथ ही ये अपनी जो एग्रीकल्चर क्रॉप है उसके साथ कोई कंपटीशन ना करता हो, उसके साथ एलिलोपैथी जैसी इफेक्ट जैसी कुछ काम ना करता हो, और अगर इसमें कोपाइसिंग एबिलिटी है तो बहुत बढ़िया। कोपाइसिंग से क्या होगा कि जब आप इस पेड़ को काट दोगे तो आपको दोबारा से पेड़ को लगाने की ज़रूरत नहीं है, पहले से नीचे से जड़ें हैं तो तेज़ी से दूसरी क्रॉप मिल जाएगी। तो पहली क्रॉप अगर दस साल में मिली तो दूसरी क्रॉप आपको छः सात साल में ही मिल जाएगी। तो कोपाइसिंग एबिलिटी हो तो बहुत बढ़िया। इसके साथ साथ इस क्रॉप, ये क्रॉप जो है वो आपके आसपास के इन्वायरमेंट पे कोई नेगेटिव इम्पैक्ट ना देती हो। जैसे कि अगर आपने अपने खेत के बगल में आपको दिखा कि यूकेलिप्टस में बहुत फ़ायदा है, आपने खेत की मेड़ पे लगा दिया, तो आपने तो अपनी मेड़ पे लगाया, लेकिन यूकेलिप्टस नीचे नीचे से पड़ोसी की ज़मीन के पानी खींच ले गया, तो फिर वहाँ पर आपके बीच में लड़ाई झगड़ा हो जाएगा, कोर्ट केस हो जाएगा। दूसरा, पॉपुलर के केस में आपने सुना होगा जम्मू कश्मीर में जो हाई कोर्ट था उसने बोला था कि पॉपुलर को वहाँ से हटा दो। क्यों? क्योंकि उसके पोलन ग्रेन उनको एलर्जी कर रहे थे वहाँ के लोगों को। तो आप जो प्लांट लगा रहे हो उसकी थोड़ा जो लोकल है वो अडेप्टेबिलिटी हो, लोकल के हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं कर रहा हो, और इसके साथ साथ उसको लोकल में जानते भी हो।
आप एक नया प्लांट है फुंतरू, कहाँ है? मैक्सिको में उगता है, बहुत अच्छा प्लांट है, आप उसे उठा के ले आओ राजस्थान में लगा दो, ग्रो कर लिया। जब पूरे इंडिया वाले उस प्लांट को जानते ही नहीं है तो कोई मार्केट में डिमांड ही नहीं है। जब मार्केट में डिमांड नहीं है तो कोई आपको खरीदेगा नहीं, तो आपको जो रेट मिलना चाहिए, भले ही वो एक मीटर की लकड़ी एक लाख की बिकती हो, आपको तो दो रुपए ना मिले। तो यही बात है कि आप जो प्लांट लगाओ उसकी कम से कम मार्केट डिमांड हो, मार्केट में लोग उसे आसानी से जानते हो। अगर उसकी मार्केट में ज़्यादा अच्छी डिमांड है तो ज़्यादा अच्छे प्राइस मिलेंगे, मार्केट में डिमांड ही नहीं है तो कहाँ बेचोगे। तो ये चीज़ें हम देखेंगे। और इसके साथ साथ बेटर होता है कि अगर जो हमें पेड़ मिल रहा है उसके बहुत सारे यूज हों, मतलब ऐसे ही नहीं कि केवल टिम्बर के लिए लगा दिया। अच्छा अगर पत्तियां मिल रही हो तो बहुत अच्छा, हमारे एनिमल जो है कैटल है उनको बेनिफिट मिल जाएगा। तो ये तो अपने रहे कंपोनेंट ट्री के। इसके साथ सॉइल कंपोनेंट है, वो हम चॉइस ऑफ स्पीसीज के टाइम पे देख लेंगे कि यहाँ की सॉइल कैसी है, ये पेड़ वहाँ के सॉइल में उग पाएगा या नहीं उग पाएगा। इन्वायरमेंट कैसा है, आप ठंडे एरिया का सेलेक्स या पॉपुलर उठा के लेके आ जाओ राजस्थान में, जल जाएगा। तो आपको वो चीज़ें भी देखनी होती है। तो उन्हीं के हिसाब से अपन choice of species for agroforestry system में अपने जो पेड़ हैं उन्हें सिलेक्ट करेंगे। इसके साथ आपके सिलेबस में ये है कि agroforestry system under different agro climatic zone of India, मतलब इंडिया के जो अलग-अलग एग्रो जो इकोलॉजिकल जोन्स हैं उनमें कौन-कौन से Agroforestry सिस्टम चल रहे हैं उनके बारे में डिस्क्रिप्शन। तो यहाँ देखो बहुत सारी चीज़ें तो आने वाली है नहीं। अपने जो एग्रो इकोलॉजिकल जोन के बारे में बात की जाए तो ये पांच हैं। इसमें कौन-कौन से हैं? एक तो अपना आ गया हिमालयन रीजन, उसके साथ अपना जो आ गया वो है अपने गंगेटिक प्लेन वाला, तीसरा जो एरिड रीजन है वो आ गया, नीचे ये इनने एरिड लैंड में ये सब चीज़ें पकड़ ली इनने। इसके बाद ये ह्यूमिड और सब ह्यूमिड रीजन जो अपना कोस्टल एरिया वाला हो गया, मतलब थोड़ा अंदर का रीजन, और वो कोस्टल और आइलैंड वाले, इस टाइप से पांच रीजन में कर रखा है। अब आपको क्या करना है, क्या इन सब के नाम याद रखने हैं? बिल्कुल नहीं, इतने सबके बकैती करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है, क्योंकि आपको रिटन एग्जाम नहीं है, आपका ऑब्जेक्टिव है, तो आपको कोई स्पेसिफिक जो एग्जाम्पल है उन्हीं को देखो। अब पहला देखो, जैसे हिमालय रीजन है, तो हिमालय रीजन में कौन कौन से Agroforestry सिस्टम होंगे? अबे चलते रहे, क्या फ़र्क पड़ता है हमें। शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहाँ है? हिली रीजन में, सेवन सिस्टर में, वो नॉर्थ ईस्ट के में मिल ही जाता है। डिपार्टमेंटल तुंगिया ऑब्वियसली कहीं ना कहीं हमें मिल सकता है, ठीक है। और एक प्रकार की चीज़ें जैसे फ्रूट ऑर्चर्ड है, ये एक अच्छा एग्जांपल है, क्योंकि फ्रूट ऑर्चर्ड 70 के टाइम पर, 1970 के टाइम पर यूपी गवर्नमेंट ने उत्तराखंड में एक प्लांटेशन वर्क चलाया था ये फ्रूट ऑर्चर्ड का। वो यहाँ पर अपनी जो नैनीताल है, नैनीताल से लेकर के मसूरी तक एक पूरा पूरा पहाड़ी को ही फ्रूट बेल्ट में कन्वर्ट करने वाले थे वो। तो शुक्र मनाओ जी चिपको मूवमेंट वगैरह चल गया, इस वजह से रुक गए वो, नहीं तो वो पूरे जंगल ही साफ कर देते उस टाइम पे। तो इस टाइप के जो फ्रूट ऑर्चर्ड वगैरह है इनका एक रहा। इससे ज़्यादा कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं है, जहाँ होगी वो बता दूंगा। अब ये ग्रेविया ऑप्टिवा है, ये प्लांट है। यहाँ पर हाईलाइट करने का पर्पज ये है कि इस प्लांट को देख लेना, ये काफ़ी अच्छा प्लांट है, मतलब अक्सर एग्जाम्पल में आ जाता है, तो नाम याद रख लो कि ग्रेविया ऑप्टिवा होता क्या है। दूसरा है इंडो गंगेटिक प्लान का। अब इंडो गंगेटिक प्लान में क्या है, यूपी वाले हैं, इनको चारे की जरूरत होती है, तो या तो ये बाउंड्री प्लांटेशन करेंगे या प्रोटीन बैंक। बस इतना याद रखो कि प्रोटीन बैंक में कौन-कौन सी स्पीसीज ये यूज करते हैं, तो इन्हें अपन वैसे भी पढ़ चुके हैं, वही वाली यहाँ मिलेंगे। और ऑब्वियसली वही पेड़ होंगे जो नॉर्थ इंडिया में उगते हैं, आप कहीं साउथ इंडिया से उठा के नहीं लेके आओगे, तो जो अपने आप पेड़ उगते हैं उन्हीं को हम लगाएंगे। तीसरा ये अपने मतलब का है क्योंकि ये राजस्थान से रिलेटेड है, जिसमें है सेमी एरिड एरिड रीजन। और ये वो जो पार्ट है ये ध्यान रखना, आईसीआर वालों को इतनी चीज़ें याद नहीं रखने, उन्हें क्या याद रखना है जो आईसीआर वालों को याद होना चाहिए, उन्हें एक याद रखो, पॉपुलर है तराई रीजन का, होम गार्डन है केरल के, और जो प्रोटीन बैंक है वो है सेमी एरिड रीजन का। ये तीन चीज़ों में आईसीआर वालों की ज़िंदगी कट जाती है। अगर राजस्थान वाले हैं उनकी बात की जाए तो वो इनके इनको नाम को याद रख लो, बाकी की चीज़ें समझ में आई जाती हैं, ऐसा कुछ है नहीं इनमें। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन है कि generally genetically improve clonal plant stock of, इन्होंने ये बोल रखा है कि इस टाइप के आपने तीन प्लांट ले रखे हैं, उन्हें आपने अपने खे, इसी खेत में लगा दिए हैं और उनका खेत में जो प्रोडक्टिविटी वो बहुत हायर है, तो ऐसा कौन सा कॉम्बिनेशन है जिसकी प्रोडक्टिविटी बहुत ही ज़्यादा होगी। तो देखो दो तो प्लांट सीधे से है, यूकेलिप्टस और पॉपुलर, इन्हें तो अपन को पता है अपन बहुत ज़्यादा कॉमर्शियली यूज करते हैं, क्यों? क्योंकि इनकी प्रोडक्टिविटी बहुत अच्छी है, ये फास्ट ग्रोइंग है। तो अब यहाँ यूकेलिप्टस पॉपुलर तो मिल गया, तो एक तो अपना ऑप्शन रहा ये। अब यहाँ पर पॉपुलर है, बम्बू है, एलेंथस है, तो पॉपुलर तो मिल गया, लेकिन यहाँ पर बम्बू है, तो यहाँ पर दो के कंपेयर में, एक के कंपेयर में दो ऑप्शन ज़्यादा सही है, पॉपुलर कैजुराइना एलेंथस। तो यहाँ कैजुराइना भी एक हो सकता है, लेकिन रख लेते हैं, चलो क्या है। यहाँ है यूकेलिप्टस, कैजुराइना और पॉपुलर, ये तीनों के तीनों एग्जॉटिक मिल गए जो अपने लिए सही मिल गए। अब यहाँ पर अपन लग सकता है कि यार यहाँ तो कैजुराइना है, तीनों हैं, तो अपन यहाँ लगा देंगे, ये अपना आंसर हो गया। अब रुक जाओ, आपने कैजुराइना किस बात पर लगा दिया? मैंने आपको बताया कैजुराइना हम इसलिए इंट्रोड्यूस करके आए क्योंकि कोस्टल एरिया में एफोरेस्टेशन में कैजुराइना सबसे सुटेबल स्पीसीज है। वो फास्ट ग्रोविंग है इसलिए लेके नहीं है, या कैजुराइना फास्ट ग्रोविंग है ये मैंने कभी बोला नहीं है। कैजुराइना एक्चुअल में फास्ट ग्रोविंग है ही नहीं, तो प्रोडक्टिविटी तो होगी नहीं उसकी। तो यहाँ पर अपना ये वाला आंसर नहीं होगा, यहाँ पर अपना आंसर सही है ये। अकेसिया की भी बहुत सारी है ना, अकेसिया मेरेंसी, वो तो फास्ट ग्रोइंग है, यहाँ पर तो अकेसिया बोल दिया इसने, तो अकेसिया मेरेंसी हो सकती है, इसलिए इसका आंसर अपना जो आएगा वो है यूकेलिप्टस, पॉपुलर और अकेसिया। कैजुराइना फास्ट ग्रोइंग नहीं है। यूजुअली हम जो बाहर से प्लांट लेके आए उनके पीछे रीजन या तो फास्ट ग्रोइंग रहा या उनसे कोई स्पेसिफिक टाइप का टिम्बर जो प्रोडक्शन होगा उसके लिए। जैसे पेंसिल बनाते हैं, पेंसिल के लिए जो वुड चाहिए जूनिपर्स की, वो अपने यहाँ इंडिया में नहीं उगती थी, तो हम जो जूनिपर्स की लेके आए हैं प्लांट, उसका पर्पज वहाँ वो वुड का प्रोडक्शन है, वो फास्ट ग्रोइंग है या नहीं ये कोई एम नहीं है अपना। चलो इसे यहाँ आगे बढ़ते हैं अब इसमें। तो इसमें लास्ट चैप्टर जो आता है सिलेबस में वो है डिजाइन एंड डायग्नोसिस। इस चीज को ध्यान से पढ़ते हैं कि आखिर ये है क्या। देखो, कोई भी Agroforestry सिस्टम है वो सिस्टम टाइम के साथ इवॉल्व होता है। जैसे मेरे जो नोट्स हैं ये इनका सेकंड एडिशन है जो पहले से काफ़ी इम्प्रूव है। इनमें कुछ कमियां हैं जो मुझे पता है कि कमियां हैं, हम लोग उसे अगले एडिशन में और इम्प्रूव करेंगे और फिर आगे और इम्प्रूव करेंगे। तो सेम यही होता है Agroforestry में। जब आप कहीं Agroforestry कहीं करते हो तो उसमें कुछ समस्याएं आती हैं, आप उनकी समस्याओं को पहचानते हो, आइडेंटिफाई करते हो। जब वो समस्याएं एक बार आइडेंटिफाई हो गई तो आप उसके हिसाब से अपनी जो Agroforestry सिस्टम की डिज़ाइन है उसमें एडजस्ट करोगे। डिज़ाइन में कैसे, जैसे कि आप एली क्रॉपिंग कर रहे थे, एक पेड़ की लाइन, दूसरे की लाइन, तीसरी लाइन, इसमें जो स्पेसिंग थी, सपोज आपकी स्पेसिंग थी तीन मीटर की, ये भी तीन मीटर की थी। अब आपने इसकी डिज़ाइन में क्या एडजस्टमेंट किया कि बोला यहाँ के राजस्थान के हिसाब से ये सही नहीं बैठ पा रही है, तो यहाँ पर स्पेसिंग है वो बढ़ा दो। तीन मीटर की स्पेसिंग को आपने कर दिया चार मीटर। तो यानी कि आपने स्पेसिंग प्लांट टू प्लांट किया है, रो टू रो जो भी स्पेसिंग में एडजस्टमेंट किया या स्पीसीज को चेंज किया, तो ये जो आपने किया या जो सिस्टम में जो करते हैं जिससे कि आपका जो सिस्टम है वो और बेटर हो, तो इस ये पूरा पूरा जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट का जो काम है इसको बोलते हैं डिजाइन एंड डायग्नोसिस। मतलब पहले हम डायग्नोसिस करेंगे समस्या क्या है, फिर उसको उसकी Agroforestry सिस्टम की जो स्ट्रक्चर है उसमें यानी कि डिजाइन जो है उसमें एडजस्टमेंट करेंगे जिससे वो और बेटर बनाया जा सके। किस बात के लिए बेटर, कि Agroforestry सिस्टम के तीन बेसिक पिलर हैं। पहला है सिस्टम में फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। अगर हमने सिस्टम बहुत स्ट्रिक्ट होगा तो क्या है, फार्मर जो फैमिली लाइफ होती है वो थोड़ी ढीली ढाली होती है। तो अगर फ्लेक्सिबिलिटी मतलब अगर उसने आज वीडिंग करनी थी नहीं कर पाई तो कोई बात नहीं, अगले महीने कर दी कर दी कोई बात नहीं।
तो वो इतना फ्लेक्सिबल हो सिस्टम कि छोटे मोटे अगर चेंज किए जाएं तो उसमें कोई फर्क ना पड़े फाइनल रोटेशन में या फाइनल इनकम में। दूसरा है speed. Agroforestry system project है या जो प्लांट्स है वो ऐसे ना हो कि डेढ़ सौ साल बाद प्रोडक्शन है, तो वो थोड़ा ठीक ठाक चलता रहे। और तीसरा है रिपीटिशन। आप जो वर्क कर रहे हैं सेम वर्क को आप आराम से रिपीट करते रहें सेम वे में, वो चलता रहे, कोई दिक्कत वाली बात ना हो। तो इस टाइप की चीज़ें चलती रहती हैं और इन्हीं के बेस पे हम उनकी डिजाइन और डायग्नोसिस करेंगे। अब आपको पहले मैंने तीन क्राइटेरिया बताए थे कि कोई भी Agroforestry सिस्टम है उसकी डिजाइनिंग करेंगे, जो मैंने जैसे अभी बताया कि वो प्रोडक्टिव हो, सस्टेनेबल हो, अडेप्टेबिलिटी हो, तो तभी लोग उसे अडेप्ट करेंगे। तो इन्हें यहाँ पर three criteria of good agroforestry system वो भी यहाँ यही रहेगा। अब मुद्दा आता है कि ये डिजाइन और डायग्नोसिस कैसे करते हैं और कौन-कौन करता है। आपके क्वेश्चन में कई बार डी एंड डी लिख के दे देते हैं तो लोगों को लगता है ये डी एंड डी कौन सा है, कौन सा डॉन बाय डॉन है। तो ये डी है मतलब डिजाइन एंड डायग्नोसिस। कई बार उन्होंने सीधा डी एंड डी लिख दिया और उसका फुल फॉर्म पूछ लिया उन्होंने। तो यह डिजाइन एंड डायग्नोसिस, यह diagnosis and design. Usually diagnosis पहले टर्म लिखा जाता है, बाद में उसकी लिखा जाता है डिजाइन, क्योंकि जब आप पता पाड़ लोगे तभी तो उसकी डिजाइन करोगे। कौन कर सकता है? जो इसमें रिसर्चर है, एक्सटेंशन ऑफिसर जो Forestry में एक्सटेंशन का काम कर रहा है, एक्सटेंशन Forestry का काम कर रहा है, या Agroforestry में एक्सटेंशन का काम कर रहा है, गवर्नमेंट फील्ड वर्क है, एनजीओ है, मतलब कोई भी कर सकता है। अब करते कैसे हैं? आपके नोट्स में देखोगे एक लंबी सी क्वेश्चन की एक चैन होती है, मतलब इसमें क्या है, क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसमें सबसे पहले क्या होता है कि जो फार्मर है या सपोज आप ही हो, तो पहले आप वहाँ पर कुछ समस्याएं देखोगे कि ये Agroforestry सिस्टम जो आप ले रहे हो उसमें सपोज ऐसा देख रहे हो आप कि यहाँ पर जो प्लांट है उनसे आपकी जो खेती है उसकी प्रोडक्टिविटी थोड़ी ज़्यादा ही गिर रही है, या आपके पेड़ों का जो इफेक्ट है वो खेत पर ज़्यादा पड़ रहा है, एलिलोपैथी जैसी चीज़ें ज़्यादा हो रही हैं। मतलब आपने कुछ चीज़ें पहले ऑब्जर्व की, तो ये आपकी हुई प्री डायग्नोसिस। इसके बाद फिर आप क्वेश्चन की पूरी एक लिस्ट लेके आओगे, वहाँ पर देखोगे कि क्या पेड़ एग्रीकल्चर से, क्रॉप से कितने डिस्टेंस पे हैं, पेड़ कब पत्तियां गिराते हैं, कब फ्लावरिंग होती है, किस महीने में आपकी क्रॉप की ग्रोथ पे आपको सबसे ज़्यादा कंपटीशन दिखता है, कब नहीं दिखता। तो इस टाइप की क्वेश्चन की क्वेश्चन आंसर की श्रृंखला चलती रहती है, जिसमें हम उन चीज़ों को आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि एक्चुअल में समस्या कहाँ है।
उस समस्या को आइडेंटिफाई कर लेने के बाद फिर हम उसका सॉल्यूशन करते हैं उसकी स्ट्रक्चर में, जो Agroforestry सिस्टम है उसकी डिजाइन में। और डिजाइन में चेंज करने के बाद हम फिर वही चीज़ को एवेल्युएट करते हैं कि जो हमने समस्या थी क्या हमने उसे हटा दिया है या वो अभी भी करने के बाद भी बची हुई है। तो इस टाइप से हम उसे डिजाइन करते हैं और एवेल्युएट करते हैं, डिजाइन करते हैं और एवेल्युएट करते हैं। तो ये स्पेस जो है वो काफ़ी लंबे टाइम तक डिजाइन और एवेल्युएशन का स्टेप चलता रहता है। जब ये डिजाइन और एवेल्युएशन चलने के बाद फाइनली ऐसी स्टेज में आ जाती है कि जब अपनी डिजाइन जो है वो फाइनल हो चुकी होती है, जिससे अपनी जो समस्या है वो मेजोरिटी खत्म हो चुकी है, तो फिर हम उसे लेके जाएंगे प्लानिंग फेज में। मतलब अब हम उसको और बेटर तरीके से सिस्टमेटाइज करेंगे, अपनी नॉलेज को, इंफॉर्मेशन को प्लानिंग करेंगे और फिर पूरे राजस्थान वालों को बोल देंगे कि भाई ऐसे करना है, ये पुराना सिस्टम ठीक नहीं है, ये वाला सिस्टम ठीक है। आप स्पेसिंग जो पहले रख रहे थे वो इतनी स्पेसिंग ना दो, आप इतनी स्पेसिंग दो। तो ये बाद में रहा इम्प्लीमेंटेशन। तो डी एंड डी में यही काम किया जाता है, इससे ज़्यादा डी एंड डी में आपको कुछ पढ़ने की ज़रूरत है नहीं। अब बेसिकली बोला जाए तो अपना Agroforestry सिस्टम ख़त्म हो चुका है, उससे रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं जो कभी-कभी अपने क्वेश्चन आ जाते हैं। जैसे आपको कई बार क्वेश्चन में ऑब्जेक्टिव में मिल जाएगा एम पी टी एस, अब समझ में नहीं आता ये एम पी टी एस क्या है, तो ये बोल रहा है मल्टीपर्पज ट्री स्पीसीज। देखो हम Agroforestry में जो पेड़ लगाते हैं वो हम केवल टिम्बर के लिए नहीं लगाते, हम चाहते हैं कि अगर मार्केट में टिम्बर की सपोज डिमांड कम हो गई तो उसके कुछ और भी यूज हो, जिससे कि अगर हम ना भी काटें तो हमें लॉस ना हो ज़्यादा, चाहे वो प्रोटेक्शन फंक्शन हो या प्रोडक्शन फंक्शन हो, या फिर आप ये समझ लो कि एक पेड़ जितने ज़्यादा से ज़्यादा गेन देगा उतना फार्मर की इनकम बढ़ेगी। तो यहाँ पर हम Agroforestry में जो पेड़ लगाते हैं उन्हें हम बोलते हैं मल्टीपर्पज ट्री स्पीसीज। यूजुअली हम देखेंगे कि कोई कौन सा पेड़ लगाएंगे जो आपको लकड़ी भी दे, जो नाइट्रोजन भी फिक्स करे, जो सपोज चारा भी दे जानवर को, जलाऊ लकड़ी भी मिल जाए, उससे खाने वाले फल भी मिल जाए, मतलब आपको जितना मिल जाए उतना बढ़िया है। तो मल्टीपर्पज के क्या बेनिफिट हैं, क्या कैरेक्टर होना चाहिए Agroforestry सिस्टम के पेड़ के, मीन जब आप इसे लिस्ट को पढ़ोगे तो इसमें ऐसे कुछ समझाने वाली बात नहीं है, एक ही बार में काम हो जाएगा। यहाँ जो आपको ध्यान देने वाली बात है वो आपको याद रखना है कि ये जो एम पी टी लिखा हो या एम पी टी एस लिखा हो, इसका मतलब क्या है। ये है मल्टीपर्पज ट्री, क्योंकि यही सबसे बड़ा इशू है कि है क्या, लोग आंसर तो तब लगाएंगे ना जब ये शॉर्ट फॉर्म का मतलब पता हो। अब इसके साथ आपके जो सिलेबस है राजस्थान का, उसमें आईसीआर वालों को तो ये वैसे भी पता होता है, उसमें सिलेबस में ये लिखा है कि जो कुछ नेशनल और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो Agroforestry से रिलेटेड है उन्हें देख लो। तो उसमें एक तो अपना आ जाता है N R C A F, national research centre on Agroforestry. ये जो N R C A F है, N R C on Agroforestry, इसका जो नाम है वो चेंज कर दिया गया है, अब उसका नाम हो गया काफरी।
Central agriculture central agroforestry research institute. ये एफआरआई का मतलब ये मत समझ लेना कि ये एफआरआई की इंस्टीट्यूट है, ये आईसीआर की इंस्टीट्यूट है। ये Agroforestry के चक्कर में यहाँ एफआरआई से जुड़ जाता है, ये थोड़ा कंफ्यूजन कर सकता है। तो ये काफरी जो है वो Agroforestry की है, इसका पुराना नाम है एनआरसी एएफ Agroforestry. ज़्यादातर क्वेश्चन में ये पुराने ही नाम पूछ रहे हैं क्योंकि नए वालों को जो पुराने पेपर सेटर हैं उन्हें कई बार ये चीज़ें अपडेट होती नहीं है, सब अपनी लाइफ में इतनी ज़्यादा बिजी रहते हैं तो पुराने ही चलता रहता है। अब याद रख लो कि ये कब बनी है, तो ये बनाई गई अट्ठासी में और ये आईसीआर की इंस्टीट्यूट है, आईसीएफआरई की नहीं। इसी की एक सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन है, बगल बगल में है, वो है अपनी Indira Gandhi fodder research institute. ये भी झांसी में ही है, उसी के बगल में है, ये बहुत पहले लग गई थी 62 में, इसे भी याद रखना, और ये भी आईसीआर की है। तो Agroforestry की और ये फुडर रिसर्च इंस्टीट्यूट दोनों की दोनों झांसी में है। एग्रो ये जो Agroforestry वाली 88 में बनी है और फुडर की बनी है 62 में, ये दोनों याद रखो। वर्ल्ड लेवल की बात की जाए तो वहाँ पर अपना ये वर्ल्ड Agroforestry सेंटर का ही नाम आता है और कोई ज़्यादा इंस्टीट्यूट है नहीं। इसका पुराना नाम जो था, जब ये स्टेबलाइज स्टेबलाइज हुई थी 78 के टाइम पर, तब उसका नाम रखा गया था international centre for research in agroforestry. कि Agroforestry पर रिसर्च करने के लिए एक इंटरनेशनल सेंटर बनाया था, कोई इंस्टीट्यूट नहीं, एक सेंटर बना दिया था इंटरनेशनल लेवल का, जैसे अपन कोई टाइम पास सेंटर बना देते हैं। कहाँ? नैरोबी, केन्या में। ये कई बार पूछा जा चुका है, वैसे अपन पहले भी पढ़ चुके हैं इसे, पहले सबसे पहले लेक्चर में। बाद में इसको, क्योंकि वही वर्ल्ड लेवल पर अकेला यही था तो सभी ने world agroforestry centre, world agroforestry centre चिल्लाने लगे, तो बाद में इसका नाम ही यही पड़ गया। कब बना? 78 में। ये चीज़ है, याद रख लो। इससे रिलेटेड और क्या चीज़ है, Agroforestry पॉलिसी आई थी अपनी 2014 में, वो मतलब की है। वर्ल्ड Agroforestry कॉन्फ्रेंस, इसका थोड़ा मतलब देख लो, मैंने आपको पहले भी ये चीज़ें बता चुका हूँ, बस ये याद रख लो कि फोर्थ जो है अभी फ्रांस में हुई थी पिछले साल, और थर्ड अपने यहाँ 14 में हुई थी दिल्ली में। अब Agroforestry में एक लास्ट है इंडस्ट्रियल Agroforestry, ये बिल्कुल वही है जो हमने इंडस्ट्रियल Forestry बताया था, बस सेम है। इंडस्ट्रियल Forestry में बस वो फॉरेस्ट एरिया में वही काम कर रहे थे, वही प्लांटेशन को अपन एग्रीकल्चर लैंड पे लगा रहे हैं अपनी एग्रीकल्चर क्रॉप के बीच बीच में। पर्पज वही है, जैसे कि इथेनॉल और बायोडीजल है, इसके लिए हम क्या लगा रहे हैं, आपने सुना होगा जेट्रोपा, जेट्रोपा और क्या लगा रहे हैं, पोंगामिया, पोंगामिया। ये दोनों प्लांट के नाम याद रखना है, दोनों यूफोरबिएसी के हैं। इन्हें जब पढ़ाएंगे तब आएंगे, ट्री स्पीसीज में ये आएंगे, डोंट वरी।
जट्रोपा कर्कस जो है यूफोरबिएसी का है, इसके सीड से ऑयल निकलता है, रतन जोत आपने नाम सुना होगा। दूसरा है पोंगामिया पिन्नाटा, करंज। करंज बहुत भयंकर टाइप का प्लांट है, ये अपने मतलब डेजर्टिक टाइप की कंडीशन, मतलब डेजर्ट नहीं, जो अपनी रॉकी है, मरमी सॉइल है, वहाँ पर भी उग जाता है। तो इसके सीड से भी ऑयल निकलता है जिससे अपन इंजन चला सकते हैं। तो इस टाइप से जहाँ जैसे आपने सुना होगा कभी आठ, आठ, आठ दस साल पहले जब रेलवे में लालू प्रसाद यादव थे, तब वो रेलवे की जो ज़मीन होती है पटरी के दोनों साइड, उस पर ये जट्रोपा कर्कस की प्लांटेशन करने की बात चल रही थी। तो वो जो है वो एक टाइप से इथेनॉल या बायोडीजल जो प्लांटेशन है वो उसकी बात कर रहे थे। इससे बाद में Agroforestry के लिए छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने काफ़ी प्रमोट भी किया, लेकिन वो फेल हो गया क्योंकि एक्चुअली जो कॉस्ट बेनिफिट है वो नहीं है। दूसरा है मैच बॉक्स है, पेंसिल इंडस्ट्री है, उसके लिए प्लांटेशन है। कॉफ़ी है, टी गार्डन है, उनके बीच में प्लांटेशन है। स्पोर्ट इंडस्ट्री की है, जैसे सेलेक्स की है, पेपर पल्प की है, फ्यूल वुड की है, टिम्बर की है। तो देखो हर इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट है और वो रिक्वायरमेंट को हम Agroforestry के थ्रू कंप्लीट कर रहे हैं। तो जो इंडस्ट्रियल Agroforestry में यही चीज़ आएंगी। बस यहाँ अपना मुद्दा क्या है, हर इंडस्ट्री में जो वुड है उसकी एक स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है। आपको जो लकड़ी है उसकी स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही प्रोड्यूस करनी पड़ती है, बस इसी चीज़ को ध्यान देना है। तो मैंने अगर आपको यहाँ एक को बता दिया तो आपके दिमाग में आइडिया रहेगा कि अदर को कैसी चाहिए, क्योंकि ज़्यादा सिलेबस में कुछ है नहीं तो आपको पढ़ा नहीं रहा हूँ डिटेल में, बस एक बेसिक दिमाग में आइडिया होना चाहिए कि अगर इसमें ऐसी चाहिए तो दूसरों में कैसी चाहिए। जैसे फ्यूल वुड है, जलाऊ लकड़ी है, तो आप लकड़ी को ऐसी लकड़ी चाहिए जिसमें लकड़ी जो ऊर्जा है वो ज़्यादा मिलती हो, जैसे कि उसमें कैलोरीफिक वैल्यू बहुत ज़्यादा हो। दूसरा स्ट्रॉन्ग कोपाइसर हो। स्ट्रॉन्ग कोपाइसर से क्या होगा कि अगर आपने पेड़ काट दिया तो वो जो नीचे स्टूल बचा रहेगा, जो स्टंप बचा रहेगा, उससे जल्दी से फिर से नया पेड़ बन जाएगा। तो इससे आपको दोबारा से प्लांटेशन का जो खर्चा है वो बच जाएगा। तीसरा फास्ट ग्रोविंग हो, तेजी से बढ़ता हो, बहुत बढ़िया। छोटा जल्दी पक जाता हो, शॉर्ट रोटेशन हो। और सबसे बड़ी बात फ्यूल वुड है, जलानी है, अगर उसमें कांटे होंगे तो जलाते समय अपन को दिक्कत होगा। तो यहाँ हाई कैलोरीफिक वैल्यू हो, ऐसी लकड़ी जिसमें ऊर्जा बहुत मिलती हो और कांटे भी ना हो, जल्दी तेजी से ग्रोथ करती हो जिससे ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस कर सकें और जल्दी पक जाती हो, और हमारे जो लोकल कंडीशन है उसके हिसाब से वेल अडेप्टेड हो। यहाँ पर फिर बोला कि भाई सूखा पड़ जाए तो कोई दिक्कत ना हो, उसे कीड़े मकोड़े जो पतलैयाँ हैं, टिड्डी का अटैक है, कोई अटैक ना हो, कोई दिक्कत नहीं हो, और किसी पे एलीलोपैथी। तो भाई ये तो बहुत लंबे चौड़े क्राइटेरिया है। ऐसा है कि जैसे सगाई में वो दूल्हा खोजने गए हों, लेकिन ऐसा नहीं है कि ऐसे हमें कभी मिल जाते हैं। ये एक स्टैंडर्ड क्राइटेरिया है, हर ट्री के साथ हर सिस्टम में ऐसी क्राइटेरिया चलते रहते हैं। जो प्लांट अपने मैक्सिमम क्राइटेरिया को फुलफिल कर देता है अपने स्पेसिफिक जो लोकलिटी कंडीशन है उसके हिसाब से, तो अपन चलते रहते हैं उसके हिसाब से। अगर यहाँ पर फ्यूल वुड की बात की जाए तो नॉर्थ इंडिया में सबसे ज़्यादा अपन अकेसिया निलोटिका को लगाते हैं। इसके पीछे रीजन है कि इसका जो कैलोरीफिक वैल्यू है वो काफ़ी अच्छी खासी है, खासकर और भी की हो सकती है, लेकिन इसकी जो कैलोरीफिक वैल्यू है उसके साथ इसका जो रोटेशन पीरियड है, लोकल मार्केट है, अपने कम स्पेसिंग पे लगा लेते हैं, इसकी स्पेसिंग याद रख लो, तीन साल में ये पक जाती है अपने, मतलब तीन साल का कहने का फ्यूल वुड के लिए आपको बहुत बड़ा पेड़ नहीं करना है। फ्यूल वुड प्लांटेशन में छोटे छोटे में अपन काट लेते हैं, जैसे स्मॉल वुड है, तीन साल के रोटेशन पर काट लेते हैं इसे। तो इसका जो मेन एनुअल इंक्रीमेंट है वो काफ़ी अच्छा है। और सबसे बड़ी बात इसका लोकल मार्केट है, सभी लोग जानते हैं, इसलिए अपन यूजुअली जो अकेसिया निलोटिका है इसे काफ़ी ग्रो करते हैं। दूसरा कभी कभी बीच में ये प्रोसोपिस सिनरेरिया और जूली फ्लोरा भी आ जाता है और टीक भी है। अब ऐसा नहीं है कि टीक को हम फ्यूल वुड में करते हैं, यहाँ पर आपको अकेसिया निलोटिका इसलिए बोला कि अकेसिया निलोटिका और ये प्रोसोपिस सिनरेरिया, इन दोनों को काफ़ी अच्छा खासा यूज किया जाता है और इसमें मेनली अकेसिया निलोटिका। अब यहाँ अपना Agroforestry वाला सिस्टम कंप्लीट हो चुका है। अब अपना जो अगला लेक्चर आएगा, जो एक ही लेक्चर या दो एक ही दिन में कंप्लीट हो जाएगा, वो है फॉरेस्ट मेंसुरेशन। तो उम्मीद है कि अपना ये जो वीक शुरू हो रहा है इसमें एक तो अपना फॉरेस्ट मेंसुरेशन कंप्लीट हो जाएगा, दूसरा फॉरेस्ट मैनेजमेंट, जिसके ये जो मेंसुरेशन है इसी के साथ रिमोट सेंसिंग कंप्लीट कर लेंगे, और जो मैनेजमेंट है उसके साथ वर्किंग प्लान और यील्ड रेगुलेशन वाला पार्ट है ये कंप्लीट हो जाएगा। तो ये बहुत बड़ा है जो आपकी एक दो तीन यूनिट है और वाटर साइड मैनेजमेंट, तो ये पार्ट हो जाएगा, तो लगभग आपका सिलेबस फिफ्टी परसेंट तक पहुंचेगा। अब ये, ये पार्ट जो है वो बहुत जल्दी खिसकते हैं, थोड़ा आपको ध्यान देना है कि टाइम पे आप इन्हें सुन सको वीडियो को, क्योंकि इनमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये छोटे-छोटे टॉपिक हैं, बहुत बड़ा नहीं पढ़ना होता इनमें, और जल्दी खिसकेंगे सिलेबस आपका। ओके।